हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं डॉक्टर सुदेश कुमार गुप्ता आज बेटा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स के कुछ क्वेश्चंस आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ बेटा। मतलब सारे क्वेश्चंस जो हैं वो एनसीईआरटी से फ्रेम किए गए हैं बेटा, और ये कोशिश की गई है कि ओवरऑल कंप्लीट जो चैप्टर है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस, उसमें जितने भी टॉपिक हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस बेटा मैं कवर कर लूँ। ठीक है बेटा, तो आइए करते हैं डिस्कशन अपन सवालों का। पहला क्वेश्चन है बेटा आपके पास में, कलर बदल लें अपन इनका। हाँ बेटा, कंपाउंड गिवन आपको PtCl4 2HCl do not give precipitate with AgNO3, then incorrect statement about this complex। ठीक है बेटा, पहले दिया हुआ है secondary valency of platinum is 6। समझना कि इसने क्या कहा है कि जो भी कंपाउंड आपके पास में वो AgNO3 के साथ में प्रेसिपिटेट नहीं दे रहा। इसका मतलब ये है बच्चे कि कॉम्प्लेक्स जो है बेटा, कॉम्प्लेक्स जो है वो ऐसा है जिसके अंदर कोऑर्डिनेशन एंटाइटी से बाहर Cl- ion available नहीं है, क्योंकि बेटा AgNO3 के साथ प्रेसिपिटेट बेटा इसमें से कौन दे सकता है, Cl- जो है Ag+ के साथ अटैच होकर AgCl का प्रेसिपिटेट दे सकता है, पर इसने कहा कि वो AgCl का PPT नहीं दे रहा। इसका मतलब बेटा कॉम्प्लेक्स में कोऑर्डिनेशन एंटाइटी के बाहर Cl- available नहीं है। सारे के सारे Cl जो है बेटा वो कॉम्प्लेक्स के कोऑर्डिनेशन एंटाइटी के अंदर ही प्रेजेंट है। पहला पॉइंट तो ये बेटा। अब टोटल बेटा मेरे पास 4 ईयर है और अगर देखूं तो 2 यहां से है बेटा। ठीक है, अब क्या सिचुएशन बनेगी, कंपाउंड क्या है बेटा, ये एक्चुअल कंपाउंड है H2PtCl6 बेटा, जिसे आप कह देते हो बेटा हेक्साक्लोरोप्लेटिनिक एसिड। हेक्साक्लोरोप्लेटिनिक एसिड आप इसे कह देते हो। बनता कहाँ पर है बेटा, देखिएगा, एक छोटा सा मैंने कंसिडर किया पी ब्लॉक वाले हिस्से से बेटा कि प्लेटिनम की रिएक्शन जब करवाई जाती है एक्वारेजिया HCl plus HNO3 से बेटा, ये 1 इसका और 3 इसका। याद रखने की ट्रिक बेटा, इसमें 3 एटम है तो 3 एटम, एक H एक C और एक L बेटा, ऐसे 3 अल्फा बेटा इसमें बेटा, एक H एक C एक L बेटा। तो इसलिए मैंने यहाँ पर क्या कर दिया बेटा, 3 लिख दिया इसको। याद रखने की ट्रिक बस, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है बेटा। 1:3 में होता है बेटा। इसे अपन क्या कहते हैं बच्चे, एक्वारेजिया। भाई गोल्ड और प्लेटिनम जो होते हैं ना बेटा, वो नॉर्मल एसिड्स में डिजोल्व नहीं होते बच्चे, तो उनके लिए एक्वारेजिया लेना पड़ता है। गोल्ड और प्लेटिनम जो नोबल मेटल में गिनी जाती है बेटा, वो एक्वारेजिया में डिजोल्व हो जाती हैं। अगर इसकी जगह गोल्ड होता, चलो वो भी लिख लेते हैं, कोई बात नहीं बेटा, अगर गोल्ड होता तो वो बनाता है AHAUCl4 और ये क्या बनाता है बेटा, H2PtCl6, hexachloroplatinic acid. वास्तव में ये वही कॉम्प्लेक्स है बच्चे, ये वही कॉम्प्लेक्स है। मेरा टारगेट था ऐसे दो चीज़ें सिखा देना आपको, एक ये वाली रिएक्शन और एक ये वाला कॉम्प्लेक्स बच्चों।
अब तो बेटा बात बहुत आसान हो चुकी है। यहाँ प्लेटिनम की ऑक्सीडेशन स्टेट बेटा +4 है बेटा, क्लोरीन जो है या मैं कहूँ क्लोराइड जो है एक मोनोडेंटेट लिगेंड है, तो 6 यहाँ पर बेटा क्लोराइड इससे अटैच होंगे, तो 6 यहाँ पर मोनोडेंटेट लिगेंड इससे अटैच है, तो इसकी सेकेंडरी वैलेंसी 6 हो गई, मतलब पहला स्टेटमेंट एकदम सही है। ठीक है, प्लेटिनम +4 ऑक्सीडेशन स्टेट में है बेटा, ये भी बात एकदम सही हो चुकी है। It can be prepared by treatment of platinum with aqua regia, ये बात भी एकदम सही है। अब बेटा ये 2:2 टाइप का इलेक्ट्रोलाइट नहीं है। सुने मेरी बात कि एक्चुअली ये कैसे बेटा, देखना ये वाला जो कॉम्प्लेक्स है बच्चे, ये क्या क्या देगा बेटा अपन को, एक्वस मीडियम में 2 तो H+ देगा और एक आपको ये देगा बेटा PtCl6 2-। तो बेटा ये 2:1 टाइप का कॉम्प्लेक्स हुआ ना, 2:1 टाइप का, 2:2 टाइप का कॉम्प्लेक्स नहीं है, इसलिए बेटा इसमें बी वाला जो है ये इनकरेक्ट है, गलत है बच्चों, और इन्होंने इनकरेक्ट ही पूछा था। क्लियर है पहला सवाल बेटा आपको। Next question, which of the following does not give test of all ions in aqueous medium. देखिए बेटा, ऐसी जो स्पीसीज है जो एक्वस मीडियम में सारे आयंस का टेस्ट नहीं देते, मैं आपसे अगर पूछूं कि वो कौन होते हैं, डबल सॉल्ट ऐसे होते हैं या फिर बेटा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स ऐसे होते हैं बेटा, आप बताइए मुझे कौन से होते हैं ऐसे बेटा, ऐसे होते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स। डबल सॉल्ट तो बेटा सभी आयनों का टेस्ट दे देते हैं एक्वस मीडियम में बेटा, कि एडिशन कंपाउंड बनाया गया, दो सॉल्ट को मिलाया गया रेशो में बेटा, उनको बेटा H2O हटने तक उनको ड्राई किया गया, एक सॉल्ट आपके पास एडिशन कंपाउंड मिलके आ गया। अब उस एडिशन कंपाउंड को आपने क्या किया बेटा कि उठा के पानी में डाला, पानी में अगर वो सारे आयनों का टेस्ट दे रहा है तो उसे डबल सॉल्ट कह देते हैं, और कुछ आयनों का टेस्ट देगा और कुछ का नहीं देगा तो उसे क्या कह देते हैं, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड या कॉम्प्लेक्स कंपाउंड। एग्जाम्पल देखिएगा बेटा कि जैसे मान लीजिए KCl था, MgCl2 था बच्चे, इन दोनों को मिलाया गया, साथ में बेटा इनका एक्वस सॉल्यूशन बनाया जाता है इनिशियली, क्योंकि दोनों आसानी से मिल सके बेटा, ठीक है ना। एक्वस सॉल्यूशन है मतलब H2O तो इनके साथ ऑलरेडी हो ही जाएगा बेटा, भाई एक्वस सॉल्यूशन बना करके इनको मिलाया जाता है बेटा, एक्वस सॉल्यूशन बना करके मिलाते हैं ताकि इनका मिलना आसानी से हो सके। तो बेटा ये क्या करते हैं, KCl dot MgCl2 की फॉर्म में और 6H2O इसमें क्रिस्टल के अंदर बेटा जो स्पेस है उसमें रहते हैं। इसे अपन कहते हैं बेटा कार्नेलाइट है। ये क्या है, कार्नेलाइट बच्चा। अब कार्नेलाइट क्या करता है कि बेटा पानी में जब मैं इसे डालूंगा, जब पानी में मैं इसे डालूंगा, पानी में वापस इसका सॉल्यूशन बनाऊंगा, तो ये K+ ion का टेस्ट भी देगा, Cl- ion का टेस्ट भी देगा और मैग्नीशियम 2+ आयन का टेस्ट भी देगा। ये सभी आयनों का टेस्ट दे रहा है, इसका मतलब ये एक डबल सोल्ट है। क्या ये एक डबल सोल्ट बच्चा? क्लियर है मेरी बात? दूसरी बात बेटा, बात आती है इसमें एक और एग्जाम्पल की, देखिएगा कि FeCN whole twice था और KCN था साथ में, इन दोनों को मिलाकर के बच्चों जो बनता है वो बनता है K4FeCN6, potassium ferrocyanide. और बच्चों ये क्या करेगा कि जब आप इसे एक्वस मीडियम में बनाओगे, एक्वस मीडियम में लोगे, तो ये K+ ion का टेस्ट देगा, बिल्कुल देगा। Fe2+ का सेपरेट टेस्ट नहीं देगा, साइनाइड आयन का सेपरेट टेस्ट ये नहीं देगा, ये एक कॉम्प्लेक्स की तरह बिहेव करेगा। कौन बेटा? FeCN का होल 6 और 4 माइनस, ये एक कॉम्प्लेक्स की तरह बिहेव करेगा बेटा, एक कॉम्प्लेक्स की तरह। भाई कॉम्प्लेक्स ही तो हो गया ना, बहुत सारे आयन आपस में जुड़ गए तो कॉम्प्लेक्स बना लिया, एक कॉम्प्लेक्स की तरह बिहेव करेगा। ये सेपरेट Fe2+ का टेस्ट नहीं दे रहा, सेपरेट साइनाइड का टेस्ट नहीं दे रहा, कॉम्प्लेक्स की तरह इसने बिहेवियर करना शुरू कर दिया, तो ये बेटा कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बन गया। तो वो सिंपल सी बात है कि दो या दो से ज़्यादा सोल्ट का एक्वस सॉल्यूशन लिया, उन्हें मिलाया, उन्हें बेटा तब तक इवोपरेट होने दिया जब तक वो ड्राई ना हो जाए। फिर क्या करते हैं, यहाँ तक कुछ नहीं पता लगेगा बेटा, ये चीज़ का पता प्रैक्टिकल से ही लगता है। फिर आपने उसे उठा के पानी में डाला, अगर वो पानी में सारे आयनों का टेस्ट दे रहा है that means वो डबल सोल्ट था बच्चे, और अगर सारे आयनों का टेस्ट नहीं दे रहा, उसने कुछ आयनों का टेस्ट दिया और बाकी आयनों का टेस्ट उसने अवॉइड कर दिया बच्चे, तो वास्तव में वो किस कैटेगरी में चला जाएगा बोलो भैया? वो चला जाएगा कॉम्प्लेक्स कंपाउंड की कैटेगरी में। ठीक है बच्चा, तो यहाँ पर सीधा सा देखो मैंने एक्सप्लेन तो आपको कर दिया कि पोटेशियम फेरोसाइनाइड जो है ये एक्वस सॉल्यूशन में सभी आयनों का टेस्ट नहीं देगा। क्यों नहीं दे रहा बच्चों ये टेस्ट सभी आयनों का? सभी आयनों का टेस्ट क्यों नहीं दे रहा? क्योंकि कुछ आयन्स इसमें आपस में मिलकर के कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं बेटा। क्या बना लेते हैं बोलो? कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं, और उस कॉम्प्लेक्स में से उन आयनों का टेस्ट सेपरेटली प्राप्त नहीं होता। ठीक है, अगला पॉइंट। अब कार्नेलाइट तो हो चुका KCl.MgCl2.6H2O, देख लें। मोर सॉल्ट होता है ferrous ammonium sulphate. Ferrous ammonium sulphate क्या होता है बच्चे? FeSO4 NH4 का होल ट्वाइस SO4 और साथ में बेटा डॉट 6H2O। ये है Mohr salt ferrous ammonium sulphate, जिसमें आयरन +2 स्टेट का है बच्चे। उसके बाद में बच्चों पोटास एलम, पोटाश एलम किस कैटेगरी में आ जाएगा? पोटाश एलम क्या होता है बच्चों? K2SO4 Al2SO4 का होल थ्राइस डॉट 24H2O बेटा। ठीक है, और इसको इंपेरिकल फॉर्मूला में की फॉर्म में भी लिख दिया जाता है KAlSO4 का होल ट्वाइस डॉट 12H2O बेटा, इस फॉर्म में भी इसको लिख दिया जाता है। ये तीनों बेटा डबल सॉल्ट के उदाहरण है, जबकि ये वाला कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का उदाहरण है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, An excess of AgNO3 is added to 100 ml of 0.02 m solution, किसका, डाइक्लोरो, ठीक है, tetra aqua chromium third chloride. ठीक है बेटा, देखते हैं अपन कैसे बनाते हैं, देखना इसको अच्छे से आप लोग बेटा। क्रोमियम लिख दूंगा, कितने एक्वा हैं बेटा, 4, तो 4 H2O आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में बेटा डाई क्लोरो है तो 2 क्लोरीन के आ जाएंगे बेटा इसमें। क्रोमियम आपको +3 स्टेट का बोला है, H2O 0 होता है, 1 Cl का -1, 2 का -2, तो बेटा इस पूरे कॉम्प्लेक्स पर बचेगा चार्ज +1। +1 को बैलेंस करने के लिए कितने क्लोराइड बाहर आएंगे, सिर्फ एक बाहर आएगा बेटा। ये कॉम्प्लेक्स अपने पास अवेलेबल है। अब इसका ट्रीटमेंट बेटा एक्सेस में AgNO3 के साथ करवाया गया है, एक्सेस में AgNO3 के साथ, मतलब इसकी कोई कमी नहीं है, लिमिटिंग रिएजेंट यही है, इसी के हिसाब से सब मामला चलेगा। अब ये जो कॉम्प्लेक्स है इसका एक मोल क्लोराइड आयन देगा, एक मोल इसका अगर होता तो बेटा वो एक मोल क्लोराइड आयन देता और AgCl का भी 1 मोल प्रेसिपिटाइज हो जाता। लेकिन बेटा यहां पर आपको बेटा देखो मोलरिटी और वॉल्यूम दिया गया। मैंने ये सवाल क्यों दिया उसका कारण समझना बेटा। एक तो मुझे क्या है कि नाम से कॉम्प्लेक्स लिखना सिखाना था, दूसरा बेटा सबसे मेन मुद्दे की बात मुझे क्या सिखानी थी कि जो बच्चे ये फटाफट कर लेंगे ना बेटा वो एक एरर करके आएंगे कि 0.02 है और 0.02 देख के बोले एक से एक ही क्लोराइड मिलेगा, बोले 0.02 से 0.02 मिलेंगे बेटा, टिक करते ही गलत हो जाएगा। ध्यान दें इसने क्या पूछे, मोल, ये क्या दी हुई है, मोलरिटी। मैं यही तो सिखाने की कोशिश कर रहा हूं बेटा, सवाल में वो ही बताएं जो पूछा गया है, वो नहीं जो आपको आता है। इन्होंने मोल पूछे, आप मोलरिटी क्यों बता रहे हो? तो बेटा मोल बराबर क्या होता है आप सब जानते हो बेटा, मोल बराबर होता है molarity into volume in litre. ठीक है बच्चा, यहां बेटा मोलरिटी कितनी दी गई है, 0.02 इंटू वॉल्यूम ml में है, लीटर में बदलने के लिए 1000 से मैं डिवाइड करूंगा बच्चे, तो कितना आ गया, 0.002 आया ना। अगर ये 0.002 आ रहा है बच्चे, 0.002 आ रहा है, तो बेटा ये 0.002 मोल आ गए इसके, 0.002 मोल से क्लोराइड के 0.002 मोल मिलेंगे, और AgNO3 excess में तो बेटा वहां की तो कमी है ही नहीं, एज it is 0.002 मोल बेटा आपको किसके प्राप्त हो जाएंगे, AgCl के। आंसर फोर्थ नहीं होगा बेटा, आंसर इसमें कौन सा चला जाएगा, फर्स्ट। ध्यान रखना इस चीज का एग्जाम में बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following statement is incorrect, या which of the following is incorrect statement. EDTA 4- is hexadentate ligand, ठीक बात है, which bind through 2 oxygen and 4 nitrogen। यहां बात कुछ गड़बड़ हो गई बेटा, यहां बात कुछ गड़बड़ हो गई। हेक्साडेंटेट है तब तक तो सही था, लेकिन बेटा 2 ऑक्सीजन और 4 नाइट्रोजन, यहां तो बात गड़बड़ हो गई, क्योंकि इसमें बेटा 2 नाइट्रोजन और 4 ऑक्सीजन से जुड़ा होता है। इधर देखिए बेटा इथाइलिन डाइअमीन, ये आपका इथाइलिन ग्रुप हो गया, अब इथाइलिन हो गया। डाइएमीन मतलब बेटा क्या था, NH2 NH2, NH2 था, NH2 था, लेकिन बेटा टेट्रा एसीटेट है तो 4 में एसीटेट ग्रुप जोड़ूंगा, 1 CH2CO-, 2 CH2COO-, 3 CH2CO- और 4 CH2CO-। अब मेटल के साथ ये जब अटैच होते हैं तो एक ये होता है, एक ये होता है, एक ये होता है, एक ये होता है, एक नाइट्रोजन बेटा और एक नाइट्रोजन होता है। तो वास्तव में बेटा इसमें डोनर साइट 2 नाइट्रोजन और 4 ऑक्सीजन होती हैं, तो पहला ही स्टेटमेंट आपका गलत हो चुका, बिल्कुल क्लियर कट गलत है बेटा, ठीक है। सेकंड बेटा, Na2EDTA can be used for estimation of hardness of water बेटा, ये बात एकदम सही है भाई। वाटर हार्डनेस होती है कैल्शियम और मैग्नीशियम के सॉल्यूबल सॉल्ट की वजह से बेटा, कैल्शियम और मैग्नीशियम के सॉल्यूबल सॉल्ट की वजह से बेटा, यही तो होता है ना बेटा, बाइकार्बोनेट, सल्फेट और क्लोराइड्स बेटा। अब क्या कि बेटा Na2EDTA काम में लेने से क्या होगा कि जो EDTA है बच्चे वो सेंट्रल मेटल आयन के साथ में, EDTA जो है बच्चा सेंट्रल मेटल आयन के साथ में 1:1 में अटैच हो जाएगा, क्योंकि हेक्साडेंटेट है, एक ही सेंट्रल मेटल आयन से एक EDTA जुड़ने का मतलब उसका कोऑर्डिनेशन नंबर 6 हो गया, 2 EDTA जोड़ दोगे तो 12 हो जाएगा, जो इतना आसान नहीं है बेटा। तो एक 1:1 में जुड़ता है, और वो भी क्या देखना बेटा कि Na+, सुनना मेरी बात, Na+ और Ca2+ में से बेटा ज्यादा जो पोलराइजेशन करने की पावर होती है ना बेटा, इनमें से Na+ और इन दोनों में से इन दोनों की ज्यादा होती है। फजान्स रूल लगा दो सीधा सीधा बेटा, फजान्स रूल लगा दो भाई, कैटायन का चार्ज बढ़ गया बेटा तो पोलराइजेशन की पावर बढ़ जाएगी इनकी, इनमें पोलराइजेशन पावर बढ़ेगी तो कोवेलेंट नेचर जो है, कोवेलेंट करेक्टर बेटा आने की नेचर भी बढ़ जाएगी और कॉम्प्लेक्स बनाने की टेंडेंसी भी बढ़ जाएगी। तो वास्तव में बेटा सोडियम की तुलना में कैल्शियम और मैग्नीशियम की कॉम्प्लेक्स बनाने की टेंडेंसी ज़्यादा होती है, तो EDTA Na+ को छोड़कर इनसे अटैच हो जाता है। और बेटा क्वांटिटेटिवली अपन इनको एस्टिमेट कर लेंगे तो वास्तव में उसकी हार्डनेस का एस्टिमेशन भी हो जाएगा, वाटर हार्डनेस का एस्टिमेशन हो जाएगा। एक छोटा सा पॉइंट और बता दूं कि कैल्शियम और मैग्नीशियम में से भी ज़्यादा कंबाइंड कौन होता है। अगर कोई आपसे ये पूछे कि कैल्शियम और मैग्नीशियम में से भी ज़्यादा कंबाइंड कौन होता है, तो बेटा सुनना मेरी बात, कैल्शियम और मैग्नीशियम में से मैग्नीशियम ज़्यादा कंबाइंड होता है, क्योंकि मैग्नीशियम और भी छोटा है, उसमें पोलराइजेशन पावर और भी ज़्यादा है, तो उसमें कॉम्प्लेक्स बनाने की नेचर और भी ज़्यादा है। तो दूसरा तो एकदम सही था, इसने इनकरेक्ट पूछा था वो तो खैर टिक कर ही चुके हैं, लेकिन बेटा मुझे और भी चीज़ें सिखानी है ना, सिर्फ सवाल ही सोल्व नहीं करना, चीज़ें भी सिखानी है। CaEDTA can be use in the treatment of lead poisoning, एकदम सही बात है बेटा कि अगर लेड की वजह से पॉइजनिंग हो रही है तो कैल्शियम EDTA काम में ले सकते हो। बात क्या बेटा कि लेड जो है बेटा, सुनना मेरी बात, कुछ लोग तो बच्चे बोल देते हैं, बोले डी ब्लॉक का मेंबर है, भूल जाते हैं काशी गए शंकर प्रभु।
दिखा नहीं है बेटा। वास्तव में बेटा एक चीज और आपको पढ़ाई जाती है, सुनना मेरी बात, कि जो स्पीसीज इनर्ट पेयर इफेक्ट देते हैं, इनर्ट पेयर इफेक्ट, उनमें क्या होता है बच्चे, इनर्ट पेयर इफेक्ट देने वालों में वास्तव में शील्डिंग इफेक्ट कम होने की वजह से अट्रैक्शन बढ़ गया होता है, अट्रैक्शन बढ़ चुका होता है बेटा, और अट्रैक्शन बढ़ने की वजह से बेटा उसमें वास्तव में कैटायन की पोलराइजिंग पावर भी बढ़ जाती है, क्योंकि अट्रैक्शन बढ़ रहा है ना तो कैटायन की पोलराइजिंग पावर बढ़ेगी और कोवलेंट नेचर बढ़ेगी और कॉम्प्लेक्स बनाने की टेंडेंसी बढ़ेगी। तो कैल्शियम की तुलना में लेड की जो कॉम्प्लेक्सिंग टेंडेंसी है वो ज्यादा है। तो जैसे ही क्या होगा कि किसी की भी बॉडी में अगर लेड की पॉइजनिंग हुई है उसे कैल्शियम EDTA पिला देते हैं बेटा। क्या होगा कि जैसे ही लेड के कांटेक्ट में आएगा बेटा, EDTA lead से अटैच होगा, कैल्शियम को बॉडी में फ्री कर देगा, जो हार्मफुल नहीं है बेटा, कैल्शियम हार्मफुल थोड़ी है बॉडी में बेटा, और लेड उसके साथ अटैच हो जाएगा, फिर उसे वोमिटिंग करके बाहर निकलवा देते हैं, कुल मिलाकर पॉइजनिंग खत्म हो जाती है बेटा। तो तीसरा स्टेटमेंट भी एकदम सही है। फोर्थ बेटा, it forms optically active complex with central metal ion. ठीक है बेटा, ये अपन को पूरा सीखना पड़ेगा। देखिए इधर इसने कहा कि बेटा ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड बनाता है बेटा सेंट्रल मेटल आयन के साथ में। अब किस तरह से ऑप्टिकली एक्टिव है या नहीं है वो अपन को देखना है बेटा। सीखे समझे, कोशिश करना सीखने की बेटा। Central metal ion, nitrogen, nitrogen, CH2 CH2, दो डोनर साइड तो नाइट्रोजन है बच्चे, एक इधर से अटैच हो गया और एक इधर से अटैच हो गया, दो डोनर साइड तो नाइट्रोजन है इसके अंदर, ठीक है। उसके बाद बच्चा इसी प्लेन में नाइट्रोजन से CH2 COO- एक वैलेंसी ये बनाता है, और इसी प्लेन में वही हॉरिजॉन्टल प्लेन चल रहा है बच्चे, CH2 COO- एक वैलेंसी ये देता है। आगे क्या होना है सीखिएगा और समझिएगा बच्चों, एक सेकेंड। हाँ बेटा, अब बेटा एक नाइट्रोजन से दो CH2CO- जुड़े होते हैं, तो एक तो इसी प्लेन में आ गया हॉरिजॉन्टल प्लेन के अंदर, एक CH2CO- बेटा यहां से ऊपर जाएगा, CH2 CO और O minus, बेटा ये ऊपर से आ रहा है। एक जैसे टेबल है, एक टेबल के ऊपर से आ रहा है बेटा, एक टेबल के ऊपर से आ रहा है ये, ठीक है, इस तरह से बेटा। और ये मान लीजिए टेबल के पीछे वाले कोने हैं और ये टेबल के आगे वाले कोने हैं बेटा, टेबल के पीछे वाले कोने, टेबल के आगे वाले कोने, तो ये पीछे से आ रहा है, ठीक है बच्चा। अब दूसरा कहाँ से आ रहा है वो भी देख लीजिए बेटा, थोड़ा हल्का कलर लिया है बेटा इस बार मैंने, क्या कि CH2, ये एग्जैक्टली कहाँ जाएगा मैं बताऊँ आपको, तो थोड़ा इस फॉर्म में बना दूँ आपको और भी समझ आ जाएगा। देखिए बेटा CH2 मतलब ये टेबल के नीचे जा रहा है बेटा, प्लेन के नीचे है, CH2 CO O minus, और ये यहाँ से बेटा इससे ऐसे प्लेन के नीचे से अटैच होगा बेटा, इस तरह से बेटा। ये सिचुएशन होती है इसके अंदर। क्या डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है बेटा साफ साफ? मेरे हिसाब से विजुअलाइज अगर आप कर पा रहे हो तो देखिए बेटा अच्छे से इस सिचुएशन को समझने की कोशिश करिए कि ये जो तीन थे बेटा, इधर देखना, ये येलो कलर वाले जो मैंने बनाए हैं, ये तीनों बेटा प्लेन के अंदर है, एक ही प्लेन के अंदर है, हॉरिजॉन्टल। ये जो व्हाइट वाला है बेटा, ये टेबल के पीछे वाले कोने से, टेबल के पीछे वाले कोने से बेटा, जैसे मान लीजिए ये आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है ना, ये वाला, ठीक है, तो एक बेटा इस कोने से देखो, पीछे वाले कोने से आपको ये फ्रंट में दिखा है, अब पीछे आपके लिए ये पीछे बेटा, यहाँ से कुछ इस तरह से बीच में आ रहा है, बीच में इस तरह से, ठीक है बेटा। और एक इसके नीचे से जा रहा है ऐसे, एक बेटा इसके ऐसे नीचे से जा रहा है, टेबल के नीचे से जा रहा है, क्लियर है, ये सिचुएशन है। वापस देखिए, जो व्हाइट वाला है टेबल के ऊपर से आ रहा है और जो रेड वाला है टेबल के नीचे से जा रहा है, लेकिन कहीं भी बेटा इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री लगने का चांस नहीं है। क्यों नहीं है समझना भाई, जो ये येलो कलर का बना हुआ था ना बेटा, इसमें तो लग जाएगा हॉरिजॉन्टल प्लेन, लेकिन बेटा ये टेबल के पीछे और ऊपर है, पीछे और ऊपर है बेटा, देखो टेबल के ऊपर की तरफ आ रहा है और एक आ रहा है टेबल के नीचे की तरफ बेटा। सुनना मेरी बात, अगर सिचुएशन ये होती, देखना कोशिश करना समझने की, अगर सिचुएशन ये होती ना बेटा कि ये यहाँ से निकल के और यहाँ आया होता, तो बिल्कुल आप ये यहाँ से बीच वाला प्लेन लगा देते बेटा, ये वाला प्लेन लगा देते, यहाँ बीच में प्लेन लग जाता। लेकिन बेटा ये ऊपर की तरफ नहीं आया, ये नीचे की तरफ चला गया। ये ऊपर की तरफ आता तो प्लेन लग जाता, ये नीचे की तरफ चला गया, तो बेटा इसमें प्लेन लगने का चांस खत्म हो गया बेटा। और प्लेन अगर नहीं लगेगा तो ये बच्चों ऑप्टिकली क्या होगा, एक्टिव होगा। मतलब ये बात एकदम सही है, ये बात भी एकदम सही थी बच्चा।
क्लियर है, ये कंडीशन है बेटा। और वैसे भी बहुत सिंपल से वे में हो चुका कि भैया इसमें वास्तव में जो डोनर साइट होती है बेटा 4 ऑक्सीजन और 2 नाइट्रोजन होती है। क्लियर है ना बेटा? ये डायग्राम भी आपको मेरे हिसाब से अब होना चाहिए कि प्लेन में दिक्कत नहीं थी, ये ऊपर से आ रहा है, ये नीचे से जा रहा है बेटा, ऊपर से पीछे की तरफ है और ये नीचे से इधर आ रहा है बेटा, तो ये इनमें कभी भी प्लेन लगने का चांस नहीं होगा, प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं लगेगी बेटा इसके अंदर। हाँ फिर बता दूं मैं आपको बार बार, देखो आपके दिमाग में अगर डाउट आ रहा हो तो मैं आपको फिर बता दूं बेटा कि प्लेन कब लगता, ये चीज़ सीखने के बाद बच्चों को आसानी हो जाती है। अगर इसकी रिंग बेटा यहाँ से आ रही होती ना ऊपर से ही, अब ऊपर से कैसे आएगी बेटा, एक साथ दो जगह एक साथ यहाँ से ही अटैच थोड़ी होता है बेटा, ऑक्टाहेड्रल है ना, 6 इसमें डेंटिसिटी है तो 6 तो ऑक्टाहेड्रल ही अरेंज होगा, ऐसे थोड़ी यहाँ से नीचे से छोड़ दोगे ऊपर से ही अटैच हो जाएगा बेटा, नहीं। अगर ये होता तो बीच में से ये वाला प्लेन लग जाता बेटा, कौन सा, ये वाला प्लेन लग जाता बीच में से बेटा, ये वाला प्लेन। अरे क्या मेरी बात समझ पा रहे हो क्या बच्चों? इसमें से ये वाला प्लेन जो है ना बेटा, ये वाला प्लेन इसमें से लग जाता, ये वाला प्लेन लग जाता बेटा इसके अंदर से फिर, लेकिन ऐसा है नहीं ना बेटा, ऐसा रियल में होता ही इसके अंदर नहीं है, तो प्लेन लगने का चांस इसमें नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, square planar complexes of the type MABXL, चारों मोनोडेंटेट लिगेंड है, और स्क्वायर प्लेनर उसने अपनी तरफ से पहले ही बोल दिया आपको बेटा। ये कितने जियोमेट्रिकल है, देखो बेटा इसने क्या बोला, square planar complex of the type MABXL shows. अब पहली बात तो ये बेटा कि ये जो है ये वाला स्क्वायर प्लेनर है, नाम में ही प्लेन आ रहा है तो प्लेन ऑफ सिमेट्री तो लगना तय है, तो ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा, ऑप्टिकल आइसोमर तो ये देगा ही नहीं। रही बात अब जियोमेट्रिकल की बेटा, तो जियोमेट्रिकल में बेटा किस तरह से बना लेते हैं अपन, इसमें देखेगा M, ये 4, ये 4 और ये 4 प्लेन में। क्या करें, किसी एक को कॉमन ले लीजिए, अब एक बार उसके सामने ट्रांसपेयर पे B लगा दीजिए, एक बार X लगा दीजिए और एक बार L लगा दीजिए, बाकी दो वैलेंसी कहीं भी कंप्लीट करो कोई दिक्कत नहीं। ए बी आ चुका, XL, A और X आ चुका तो B और L, और A और L आ चुका, A और L तो B और X बच्चा, तीन आइसोमर ये बनाता है। तो देखो बेटा 2 2 ये तो गया, 4 बना रहा है, 1 1 ये भी गया। लेकिन बेटा अब यहां क्या सोचे, 2 सिस 1 ट्रांस या 2 ट्रांस 1 सिस बेटा, इसे समझने की कोशिश करना बेटा, समझाता हूं मैं, रटना नहीं है, सिखाता हूं बेटा आपको मैं। देखिए क्या सिचुएशन है, क्या करो कि देखो ये ट्रांस पेयर है, ये यहाँ से और यहाँ 180 डिग्री पे ये ट्रांस है, ठीक है। ए वाला एल के साथ सिस है, एक्स के साथ सिस है और बेटा बी के साथ ट्रांस है। सुनना मेरी बात, आप एक काम करिए कि कोई भी दो कॉमन ले लीजिए। अगर आपने ए और एल ले लिया बेटा कंपैरिजन के लिए, ए और एल, तो आप मुझे बताइए इस फर्स्ट स्ट्रक्चर में ए और एल आपस में सिस है बच्चा, 90 डिग्री पे है बेटा दोनों। यहाँ भी ए और एल आपस में बच्चा सिस सिचुएशन पे है क्योंकि दोनों आपस में 90 डिग्री पे है। और यहाँ ए और एल जो है बेटा देखो ट्रांस पेयर पे आ गए 180 डिग्री पर बच्चा, और 180 डिग्री अगर है तो ये जो सिचुएशन है ये कौन सी है बेटा, ट्रांस सिचुएशन है। क्या क्लियर है मेरी बात? अब आप कहोगे कि सर ये तो आपने अपनी मर्जी से बता दिया होगा, हम क्यों माने। कोई बात नहीं बेटा, मैं आपको सिर्फ इतना कह रहा हूँ बेटा, सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि कोई भी दो आपकी मर्जी से आप इमेजिन कर लीजिए, कोई भी दो आपकी मर्जी से, रटने वाली बात थोड़ी है बेटा इसके अंदर, आप अपनी मर्जी से कोई भी दो इमेजिन कर लीजिए बेटा। मैंने ए और एल लिया था, चलो बेटा अब मुझे बताना है तो कुछ तो लेना पड़ेगा ना बेटा। मान लीजिए बेटा मैं ए और एक्स ले लूँ, सोचना ए और एक्स अगर मैं ले लूँ, दोनों के बीच में बेटा 90 डिग्री का एंगल है यहाँ पर, सिर्फ 90 डिग्री का, तो ये सिस वाली सिचुएशन हुई with respect to A and X। A और एक्स बेटा 180 डिग्री पर आ गए तो ये कौन सी सिचुएशन हो जाएगी बेटा, trans with respect to A and X। और यहाँ बेटा देखो फिर ए और एक्स आपस में 90 डिग्री पर आ गए बेटा, तो ये वापस से सिस हो जाएगा with respect to A and X। तो वास्तव में बेटा कितने सिस हो गए बेटा, दो सिस हो गए और एक ट्रांस हो जाएगा बेटा, दो सिस एक ट्रांस, आपका आंसर फर्स्ट हो जाएगा। क्लियर है बच्चों? देखो बेटा ये ऐसा नहीं है कि मैं ऐसे ही टाइम पास के लिए दे रहा हूँ बेटा, ये एनसीईआरटी में लिखी हुई लाइन है, बस इसलिए बताया मैंने, एनसीईआरटी में लिखी हुई लाइन है बेटा इसलिए बता रहा हूँ, बाकी और कोई मेरा उद्देश्य इसके पीछे नहीं है। टू सिस और वन ट्रांस आइसोमर इसके अंदर है बेटा, ठीक है। Next question, which of the following will exhibit linkage isomerism. देखो बेटा लिंकेज आइसोमेरिज्म देने के लिए पॉइंट ऑफ अटैचमेंट अलग होना चाहिए लिगेंड का बस, और वो कब होता है जब एम्बिडेंटेट लिगेंड हो। एम्बिडेंटेट लिगेंड क्या होता है बेटा, जिसमें दो डोनर साइट होती है लेकिन एक बार में एक ही साइड से अटैच होता है, दोनों से एक साथ अटैच हो जाता तो डाइडेंटेट हो जाता, लेकिन बेटा इसमें एक बार में एक साइड से ही अटैच होता है। जैसे उदाहरण के लिए बेटा अपन अगर देखें NO2- देखें, चलो मान लो बेटा कि ये N double bond O और O- आपके पास में है बेटा, ये NO2- अपने पास में। अब यहाँ पर बेटा होगा क्या कि लोन पेयर नाइट्रोजन के पास भी है बच्चे और O- के पास भी है, अगर आप कहो कि सर आप ये बना देते, दिक्कत कहाँ आ रही थी, डाइडेंटेट बना देते इसको, बेटा नहीं बनता ना, 4 मेंबर रिंग बन रही है और 4 मेंबर रिंग इसके केस में स्टेबल नहीं होती बेटा, कम से कम 5 मेंबर रिंग तो चाहिए, वरना रिंग स्ट्रेन आ जाता और वो स्टेबल नहीं होती। और एक नाइट्रोजन और एक ऑक्सीजन दोनों एक साथ दे देते तब तो बेटा 3 मेंबर रिंग बन जाती और 3 मेंबर रिंग बनती तो मामला और भी खराब हो जाता बच्चे। तो इसमें क्या है कि या तो O- से देगा या N से देगा बेटा, या तो ये लोन पेयर देता है या O- से देता है बेटा। क्या मेरी बात समझ आ गई क्या आप लोगों को? अब सिचुएशन भाई माइनस है ना बेटा, तो इसकी तुलना में तो माइनस ज़्यादा आसान से देगा, तो या तो O- देगा या N से देगा। अगर O- से अटैच हुआ तो बेटा बोल देते हैं ONO minus, जिसे क्या कहते हैं नाइट्रिटो O, या इसे नाइट्रिटो कप्पा O भी बोल देते हैं बेटा। के मतलब कप्पा है, ये पॉइंट ऑफ अटैचमेंट को रिप्रेजेंट करता है। और अगर नाइट्रोजन से डोनेट करता है, अगर नाइट्रोजन से डोनेट करता है तो इसको बोल देता है NO2 minus. जिससे डोनेट करता है वो पहले लिख देते हैं, यहाँ N है यहाँ O है, इसे क्या बोल देते हैं बेटा नाइट्रिटो कप्पा N, या सिर्फ नाइट्रिटो N भी लिखा हुआ है तो भी चलेगा बेटा। क्लियर है बच्चों? ठीक है। एम्बिडेंटेट लिगेंड के और कुछ उदाहरण की अगर मैं बात करूं, देखो NO2 minus ONO minus हो चुका, SCN minus हो जाता है बेटा, NCS minus हो जाता है, OCN minus हो जाता है, NCO minus हो जाता है, और ऑप्शन के हिसाब से साइनाइड और आइसोसाइनाइड भी हो जाता है अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस बेटा। ये एम्बिडेंटेड है और इसमें पॉइंट ऑफ अटैचमेंट अगर बदलेगा तो बेटा ये लिंकेज आइसोमेरिज्म दे देंगे बेटा। क्या है? डाईएमीन क्लोरिडो नाइट्रिटो एन प्लेटिनम। तो देखिए बेटा क्या है, प्लेटिनम है, ठीक है बेटा। उसके बाद में नाइट्रिटो एन और डाई एमीन क्लोरिडो, ठीक है। डाई एमीन 2 NH3 के आगे बच्चों, क्लोरिडो एक आ गया बेटा, और नाइट्रिटो एन, नाइट्रिटो एन, एन अपना मतलब है बेटा NO2 minus. ये स्थिति है बच्चे। और ये 0 है, ये -1, ये -1, तो बेटा ये प्लेटिनम +2 का हो गया। और ये वाला बेटा एक तो NO2 हो सकता है और एक ONO हो सकता है, तो यही वाला बेटा लिंकेज आइसोमर्स दे देगा। बाकी किसी में भी बेटा एम्बिडेंटेट लिगेंड नहीं है, बाकी किसी में भी नहीं है, तो वो लिंकेज आइसोमेरिज्म भी नहीं देंगे। Next question, which of the following represents meridional isomer. देखिए बेटा मेरिडियोनल आइसोमर होने के लिए एक शर्त है बेटा कि ऑक्टाहेड्रल लिगेंड में ये लिगेंड जो है ना बेटा एक जैसे कम से कम 3 लिगेंड होने चाहिए। ये भी दे सकता है, ये भी दे सकता है और BCD ये भी दे सकता है। बस आपको एक जैसे 3 लिगेंड से मतलब होता है बेटा, इसके अंदर एक जैसे कम से कम 3 लिगेंड होने चाहिए बेटा ऑक्टाहेड्रल में। तो बेटा यहाँ 4 एक जैसे हैं, 2 एक जैसे, ये नहीं देगा, ये वैसे सिस है बेटा, ठीक है। यहाँ बेटा 4 एक जैसे और 2 एक जैसे, ये बेटा ट्रांस है और ये भी मेरिडियनल तो नहीं है बेटा।
अब बात आती है 3 3 की। ये दोनों केस बेटा 3 3 के हैं, ये वाला भी 3 का केस है बच्चे और ये वाला जो है बेटा ये भी 3 का केस है। अरे क्लियर है बच्चा? ठीक है। अब सुनो मेरी बात, ये जो 3 है बेटा, ये वाले 3, आप इसमें आराम से देखना, बहुत आराम से, कोई जल्दीबाजी नहीं है बेटा। अगर मान लीजिए बेटा इसके अंदर मैं इनको आपस में मिलाता हूँ, सुनना मेरी बात अच्छे से। पहले पॉइंट तो ये कि ये जो है बेटा ये वाला, इसमें कौन सा, ये वाला बेटा, ये वाला अमोनिया इसके साथ और इसके साथ दोनों के साथ बच्चे 90 डिग्री के एंगल पे है। ध्यान रखना चार प्लेन में एक ऊपर एक नीचे होता है, तो जो ऊपर है वो चारों के साथ 90 डिग्री का होता है बेटा, प्लेन वालों के चारों के साथ 90 डिग्री का। तो जो ऊपर वाला अमोनिया है वो चारों के साथ 90 डिग्री का है, मतलब बेटा इसमें से ये वाली जो कैटेगरी है ना बेटा, ये इसके साथ भी 90 डिग्री का है और इसके साथ भी 90 डिग्री का है, और ये यहाँ मिला दो। अगर आप इसे बेटा मिला देंगे तो सुनना मेरी बात, ये एक फेस को रिप्रेजेंट करेगा बेटा, ऑक्टाहेड्रन की फेस को रिप्रेजेंट करेगा बेटा। ये एक फेस राइट साइड में फेस आ रही है बेटा, राइट साइड में फेस आ गई। अगर आपको ये फेस अच्छे से नहीं दिखाई दे रही तो दूसरी फेस देख लेते हैं बेटा अपन, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ बेटा इधर देखिए, ये वाले जो हैं बेटा, ये वाला, ये वाला और ये नीचे वाला, इन दोनों के साथ ये दोनों बेटा प्लेन के अंदर है। ये दोनों कहाँ पर है बच्चे, प्लेन में है। तो ये वाला जो है ना बेटा, ये इसके साथ भी 90 डिग्री के एंगल पे और इसके साथ भी 90 डिग्री पे, तो एक फेस आपके नीचे यहाँ बन जाएगी। नहीं आई समझ में, कोई बात नहीं, बिल्कुल नाराज ना हो, थोड़ा बड़ा बना लेते हैं बेटा। ये सिचुएशन है बेटा, समझना अच्छे से आप। ये चार वैलेंसी हैं, यहाँ सेंट्रल मेटल है, एक वैलेंसी बच्चा ऊपर आएगी और एक वैलेंसी बच्चा नीचे आ जाएगी, ठीक है। अब यहाँ बेटा मेरे पास में क्या था, NH3, NH3 और NH3 बेटा, ये मेरे पास था, ठीक है। क्या करूं मैं इसके अंदर बेटा, मैं क्या कहना चाह रहा हूं आपको कि आप इन तीनों को आपस में मिला दीजिए पहले। इधर देखिए, ये यहाँ पर मिल गया बच्चे, ये यहाँ मिल गया और ये।
ठीक है। इस ऊपर वाले अमोनिया की मैं बात करूं तो वो इन दोनों के साथ 90 डिग्री के एंगल पे है। और इधर एक बना दीजिए बेटा, अब तो आपको साफ साफ फेस दिखाई दे रही है बेटा, एक राइट साइड में फेस अब आपको क्लियर कट दिखाई दे रही होगी। भाई ऑक्टाहेड्रल जो स्पीसीज होती है ना उसमें टोटल 8 फेस होती हैं बेटा, 4 फेस ऊपर होती हैं, 4 फेस नीचे होती हैं बेटा, 4 फेस ऊपर 4 फेस नीचे। जैसे मान लीजिए बेटा मेरे पास में ये एक सिचुएशन है, देखना बेटा, मान लीजिए कोई बात नहीं, इधर देखिए बेटा, समझा के मानूंगा, ये सिचुएशन है बेटा, ठीक है ना। अब ये टोटल 6 वैलेंसी है मेरे पास में, 4 प्लेन के अंदर है, एक ऊपर और एक नीचे बेटा, ठीक है, दिखाई दे रही है आपको ये। अब क्या कि बेटा इसमें कैसे बनता है 8 हेड्रन बेटा, एक फ्रंट में ऐसे बनता है, एक पीछे बनता है, एक राइट में, एक लेफ्ट में, 4 ऊपर बनते हैं और 4 नीचे। तो उसमें से बेटा अगर आप देख पा रहे हो तो क्या ये राइट में फेस बन गई, क्या राइट में फेस बन गई, और इस फेस पर तीनों अमोनिया पुटअप है, एक जैसे लिगेंड बेटा, चाहे मैं इनको ए बोल देता हूं, ए ए और ए बेटा, तो तीनों एक जैसे एक फेस के कोने कवर कर रहे हैं बेटा, तीनों एक जैसे एक ही फेस के कोनों पर आ रहे हैं बेटा, तो इन्हें क्या बोलते हैं, ये कौन सा आइसोमर हो गया बेटा, ये हो गया फेशियल, जिसे आप बेटा प्यार से फेक बोल देते हैं। क्या मेरी बात समझ आई को बेटा आपको कि ये तीनों आइसोमर जो है बेटा एक फेस को कवर कर रहे हैं, इसे अपन क्या बोल देते हैं, फेक बोल देते हैं बेटा। डन है, क्लियर है, ठीक है बेटा। दूसरी सिचुएशन सीखिएगा बेटा, रटना नहीं है। सेंट्रल मेटल आयन एक ऊपर आ जाएगा और एक बेटा नीचे आ जाएगा इसमें, ठीक है। हाँ बच्चे इसमें देखिए आप, ये मान लीजिए अपन NO2 cover कर रहे हैं, NO2 NO2 NO2, तीनों एक जैसे हैं बच्चों, तीनों एक जैसे हैं। जिसे मान लीजिए मैंने क्या नाम दे दिया बेटा, मान लीजिए मैंने इसको नाम दे दिया है बच्चे क्या, A, NO2 को। तो एक ये रहा, एक ये रहा और एक ये रहा। दिखाई दे रहा होगा बच्चों मेरे हिसाब से, नहीं दिख रहा तो लो मैं कलर बदल देता हूँ, वाइट कलर तो दिख ही जाएगा आपको, ठीक है बेटा। ये बच्चों क्या है, ए आ गया, ए आ गया और ए आ गया। आप अच्छे से एक चीज देख लीजिए कि ये चार बेटा, ये चारों कोने, टेबल के चारों कोने, ये तीनों जो हैं बेटा एक ही प्लेन में आ गए। बताओ, तीनों एक ही प्लेन में आ गए बेटा। अरे आए कि नहीं आए भाई? बिल्कुल तीनों एक ही प्लेन के अंदर आ रखे हैं बेटा, आ रखे हैं। अब सुनना, अगर मैं बेटा इनको मिलाता हूं, देखते जाएं, dash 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 dash, ये बेटा आगे की तरफ आ रहा है टेबल के, देखो बेटा एक ऐसे ये सर्किल, हाफ सर्किल बनेगा, हाफ सर्किल बन गया बेटा, ये बन गया हाफ सर्किल। क्या बन गया? Half circle. ये हाफ सर्किल बन गया बेटा इसके अंदर। चाहे तो थोड़ा सा इसको यहाँ से भी ले लें बेटा, ये हाफ सर्किल बन गया है, बन गया एक प्लेन के अंदर, टेबल के ऊपर एक प्लेन के अंदर हाफ सर्किल बन गया। दूसरा देखें बेटा कि अगर मैं इन्हें मिलाऊं और ये नीचे की तरफ से आएगा बेटा इधर ऐसे, इधर कवर करते हुए, और ये नीचे की तरफ से आएगा इधर, तो एक हाफ सर्किल इधर बनेगा। एक आधा सर्किल यहाँ था बच्चे, सुनो मेरी बात, एक आधा सर्किल तो ये आ गया एक प्लेन के अंदर, और ये जो हाफ सर्किल है ना बेटा रेड वाला, जो ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है, जो ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है बेटा रेड वाला हाफ सर्किल, वो ये है बेटा, ये ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है बेटा कट करते हुए। तो वास्तव में देखा जाए तो अगर आप देखो तो ऐसे बेटा एक हाफ सर्किल इस तरह से बेटा, सुनना मेरी बात, ऐसे इस तरह से बेटा, टेढ़ा ऐसे ऐसे, ठीक है, मिरर बन रही है मेरी, मैं थोड़ा सा ऐसे लेता हूँ अब, ठीक है बेटा। एक हाफ सर्किल तो ऐसे है और एक हाफ सर्किल इस तरह से आ रहा है बेटा, ऐसे आ रहा है, दो हाफ सर्किल आपस में आ रहे हैं बेटा प्लेन में, इस तरह से, इस तरह से बेटा। और ऐसी सिचुएशन को बोलते हैं बेटा मेरिडियनल, इसी सिचुएशन को मेरिडियनल बोला जाता है। क्लियर है बेटा? ये तो बात हुई समझने की, हो गई बात बेटा, ठीक है ना। ये तीन एक प्लेन में आ गए और ये मेरिडियनल है और ये फेशियल है। ये तो बात हुई समझने की। इसमें तीनों एक ही फेस के ऊपर आ गए बेटा किसी भी, तो बेटा वो फेशियल हो जाएगा, और ये तीनों बेटा एक ही प्लेन के ऊपर आ जाए, कोई भी तीन एक प्लेन पे आ गए तो वो बेटा कौन सा हो जाएगा, मेरिडियनल कंडीशन उसके कह दिया जाता है बेटा। ये तो बात हुई समझने की, लेकिन बेटा इतना जो है ना एग्जाम में नहीं सोचा जा सकता, भाई मैंने तो बेटा ठीक है कि समझा दिया कि हाँ भाई ऐसे होता है, ये रियलिटी होती है, लेकिन बेटा हाल फिलहाल अपना रिवीजन में टारगेट क्या है? रिवीजन में टारगेट ये है कि एग्जाम में सवाल टिक कैसे करना है, और एग्जाम में ऐसे टिक नहीं होते हैं बेटा सवाल। तो फिर एग्जाम में करना क्या है, एग्जाम में क्या करना है, हम करें क्या एग्जाम में, कि हमारा एग्जाम में कैसे टिक होना है बेटा, वो चीज़ सीखनी है अपन को। तो बेटा तो उसके लिए डरिए मत बेटा, मैं आपको उसके लिए एक ट्रिक बताऊंगा कि पहली शर्त तो ये है बेटा मरेडीनियल होने के लिए कि कोई भी एक जैसे लिगेंड जो है ना बेटा कम से कम संख्या में 3 होने चाहिए। पहली शर्त तो ये हो गई बेटा, तो ये दोनों तो सलट गए। अब ट्रिक ये है बेटा कि आमने सामने जाके मरेंगे। क्या ट्रिक है? आमने सामने हाँ जाके मरेंगे, आमने सामने जाके मरेंगे बेटा। समझना मेरी बात कि कोई भी 3 में से एक जैसे जो 3 है उनमें से एक जैसे 2 अगर आमने सामने आ गए तो वो मर हो जाएगा। अमोनिया के सामने अमोनिया नहीं है, अमोनिया के सामने अमोनिया सामने 80 डिग्री पर, 80 डिग्री पर अमोनिया के सामने अमोनिया नहीं है, अमोनिया के सामने अमोनिया नहीं है, अमोनिया के सामने अमोनिया नहीं है, ये मर नहीं है। अमोनिया के सामने अमोनिया आ गया मतलब मरेंगे तय। फिर ये मत कर देना बेटा कि ये भी तो आमने सामने थे ना सर। अरे भाई मैंने पहली शर्त क्या बताई? पहली शर्त है कि ऑक्टाहेड्रल में ये तो होना ही चाहिए, एक जैसे कम से कम 3 लिगेंड होने चाहिए। फिर दूसरी शर्त, आमने सामने जाके मरेंगे। आमने सामने आ गए ना 180 डिग्री पे बेटा, मतलब मरना तय, बाकी 4 कहीं भी लगे। यहाँ आमने सामने नहीं आए ना बेटा, एक जैसे आमने सामने नहीं आए, तो देखो बेटा ये कौन सा है, ये फेक है, ये फेक है और ये मर है। अरे अब तो याद रहेगा ना बेटा। एक और चीज कि मर वाला जो है ना बेटा वो सिस भी होता है और ट्रांस भी होता है, दोनों एक साथ होते हैं उसके अंदर बेटा। समझो कि जो आमने सामने 180 डिग्री पर वो ट्रांस हो गया, और ये बेटा ऊपर वाला इन चार जो प्लेन में, चार प्लेन में और ऊपर वाला प्लेन वालों के साथ 90 डिग्री पे होता है, तो इन दोनों के बीच में 90 डिग्री का एंगल हो गया बेटा। और ये वाला आमने सामने बेटा 180 डिग्री का, 180 डिग्री वाला ट्रांस सिचुएशन हो गई, 90 डिग्री वाली बेटा कौन सी सिचुएशन हो गई, सिस वाली बेटा। तो इसमें सिस और ट्रांस दोनों होते हैं बेटा। जबकि इसमें देखो बेटा ये ऊपर वाला इन दोनों के साथ 90 डिग्री पे ही रहेगा बेटा, ये प्लेन में है, ये ऊपर की तरफ है बेटा, तो इसमें सिस और सिस दोनों सिस और सिस सिचुएशन है बेटा, दोनों सिस और सिस सिचुएशन है। अरे अब तो याद रहेगा मैंने क्या बोला, पहली ट्रिक, सॉरी पहली शर्त क्या है ट्रिक की, कि एक जैसे कम से कम 3 लिगेंड होने चाहिए बेटा। एक जैसे कम से कम कितने लिगेंड होने चाहिए बेटा, 3 लिगेंड एक जैसे कम से कम होने चाहिए। दूसरी शर्त क्या है बेटा ट्रिक की, कि आमने सामने जाके मरेंगे, एक जैसी वैलेंसी में से कोई दो अगर आमने सामने आ गए तो मरना तय है, ये मरेडीनियल हो जाएगा बेटा। आंसर आपका इसमें 4 नंबर हो जाएगा। मेरे हिसाब से अब तो क्लियर होनी चाहिए आपको बात।
नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, which of the following complex species is not expected, ठीक है भैया, टू एग्जिबिट ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। ठीक है, समझते हैं बेटा। सबसे पहले बेटा इसका मामला निपटा देते हैं अपन, बहुत ही सिंपल है। Ma3B3 octahedral में अगर बेटा ऑक्टाहेड्रल में Ma3B3 की सिचुएशन है, ये है, ये अमोनिया अमोनिया अमोनिया, ठीक है, Cl Cl Cl, पहचानो तो मैंने क्या बनाया, फैक की मर, पहचानो, आमने सामने एक जैसे दो आ गए ना बेटा तीन में से, तो ये मर है, ठीक है। ये अमोनिया बेटा, कहीं नाराज हो जाओ आपकी ये सब, ये लो बस, अब तो खुश। अब बेटा इसमें प्लेन लगेगा कि नहीं लगेगा, बहुत सिंपल है। देखो ये चारों बेटा एक टेबल के चार कोने हैं और एक टेबल में चारों बेटा प्लेन में कैंसिल होना तय है। यहां अगर मैं प्लेन लगाऊं तो ऊपर Cl और नीचे Cl एक जैसा है, दोनों एक जैसे आ गए, मतलब बेटा तय है कि मिरर इमेज बन रही है, मतलब प्लेन ऑफ सिमेट्री लग गई, और प्लेन ऑफ सिमेट्री लग गई तो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म नहीं देगा, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म नहीं देगा बेटा, ऑप्टिकली इनएक्टिव है। तो बेटा डी का तो मामला निपट गया। <clears throat> अच्छा नोट एक्सपेक्टेड ही बोला बेटा इसने, तो नोट में तो बेटा ओहो डी का मामला तो निपटा तो दिया अपन ने, लेकिन बेटा ये तो आंसर ही हो गया ना। अरे भाई इसने तो नोट ही पूछा है बेटा, नोट ही पूछ लिया इसने बेटा, नोट पूछा है तो डी ही आंसर हो गया, इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री लग गई है बच्चों। भाई which of following complex species is not expected to exhibit है, तो बेटा डी वाला आपका सीधा सीधा आंसर चला जाएगा, Ma3B3 का केस इसके अंदर चला गया है। अगला पॉइंट क्या बेटा, सुनना मेरी बात कि अगर तीनों डाइडेंटेट लिगेंड है, बनाएंगे कैसे बेटा इसको देखना, बहुत सिंपल तरीका होता है बनाने का कि कहीं से भी एक स्टार्ट कर दीजिए, डाइडेंटेट EN है बेटा तो यहाँ से चालू करें, ये डाइडेंटेट, दूसरा और ये तीसरा, और बेटा तय है कि इसकी मिरर इमेज मिलती है। देखो कैसे बनाऊंगा, अब इसमें क्लॉकवाइज घुमाया था, इसमें एंटी क्लॉकवाइज घुमा दो, ये मिरर इमेज, इसमें तो ऑप्टिकली एक्टिव होगा बेटा, ऑप्टिकल आइसोमर ये तो देगा। अगर बेटा मैं बात करूं सी की, तो सुनना मेरी बात, सी के लिए स्पेशल पॉइंट है बेटा क्या, कि अगर इसमें सिचुएशन क्या होती, ये वाली बेटा EN EN Cl Cl trans अगर होता तो बेटा ये ऑप्टिकली इनएक्टिव होता, ऑप्टिकल आइसोमर ये नहीं देता, बिल्कुल नहीं देता अगर इसकी ट्रांस सिचुएशन होती तो। लेकिन अगर इसकी सिस सिचुएशन है, अगर इसकी सिस सिचुएशन है बच्चे, तो बेटा इसमें प्लेन नहीं लगता और बिल्कुल ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म देता है सिस सिचुएशन में बेटा।
तो बेटा अब मैं इसको क्या मानूं, मेरी बात सुनना बेटा, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन चलना पड़ेगा। एक एग्जाम्पल मुझे 100% ऐसा मिल चुका है जो 100% ऑप्टिकली इनएक्टिव है, ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म नहीं देगा और ये बेटा ट्रांसफॉर्म में नहीं देगा, सिस फॉर्म में दे सकता है। तो बेटा मैं वो टिक करूंगा ना जो 100% नहीं देगा, समझ रहे हो मेरी बात को। और ऐसे ही बेटा इसमें भी बेटा सिचुएशन ऐसी बनेगी, आगे आएगा इसका भी एग्जाम्पल बेटा, और भी इसमें भी बेटा अगर ट्रांस है तो ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा और सिस है तो ऑप्टिकली एक्टिव होगा बेटा। लेकिन बेटा मैं डी पर प्रीफर करूंगा, क्यों? क्योंकि ये तो 100% ऑप्टिकली इनएक्टिव है, चाहे इसकी आप बेटा फेशियल फॉर्म बना दीजिए, चाहे इसकी मेरिडियनल फॉर्म बना दीजिए, तय है कि दोनों में प्लेन लगेगा बेटा, तो डी इसमें आंसर चला जाएगा। क्लियर है मेरी बात बेटा आप लोगों को भाई? चलूँ आगे, ठीक है। तो इन चारों में से डी ऑप्शन मुझे टिक करना पड़ेगा। Next, which of the following will exhibit maximum number of isomers. मैंने कहा था ना बेटा आपको आगे एग्जाम्पल आ जाएंगे। ए वाला जो है बेटा देखिए अच्छे से आप समझिएगा कि CO है और बेटा हेक्साडेंटेट कंडीशन है, इसकी एक मैंने बना दी ट्रांसफॉर्म, देखते रहें Cl और Cl, ये मैंने इसकी ट्रांसफॉर्म बना दी और जो ट्रांसफॉर्म है बेटा उसमें प्लेन लगना तय है। ये टेबल के चार कोने यहीं से काट दो बेटा आप लोग, ऊपर नीचे सेम मिल रहा है। अगर मैं इसकी सिस फॉर्म बनाता हूँ, देखते रहे, मान लीजिए यहाँ से EN आपने चालू कर दिया, ये EN, इधर Cl और इधर Cl, तो बेटा इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री लगने का कोई चांस नहीं है बेटा, प्लेन ऑफ सिमेट्री इसमें नहीं लग पाएगी। अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं लगेगी, अगर प्लेन ऑफ, अब कुछ सोच रहे कि सर ये वाला लगा दो, अरे बेटा आप भूल रहे हो, ये ऊपर है और ये नीचे है, ये ऊपर है और ये नीचे है बेटा, ठीक है ना, ये दोनों एक प्लेन के अंदर है और ये ऊपर और ये नीचे है बेटा, ठीक है। अब कंडीशन क्या है बेटा इसके अंदर सुनना, ये सिस वाला है और इसमें मिरर इमेज आप इसकी बना दोगे तो क्या बन जाएगा बेटा, देखो इसमें लेफ्ट में घुमाया था, इसमें राइट में घुमा दीजिए, 1 2 और ये 6। बेटा अगर मैं इसे फर्स्ट, इसे सेकंड और इसे थर्ड बोलूं तो सुनना मेरी बात, पहला और दूसरा जो है ना बेटा वो आपस में जियोमेट्रिकल आइसोमर है, ट्रांस और सिस। लेकिन दूसरा और तीसरा, ये सिस का अगर मैंने डेक्स्ट्रो बोला तो ये सिस का लीवो हो जाएगा बेटा, सिस का डेक्स्ट्रो और सिस का लीवो, ये दोनों आपस में बेटा ऑप्टिकल आइसोमर है। वापस सुने, पहला और दूसरा क्या है बच्चे, जियोमेट्रिकल आइसोमर, दो जियोमेट्रिकल आइसोमर ये देगा। दूसरा और तीसरा बच्चे ऑप्टिकल आइसोमर है, दो ये ऑप्टिकल देगा, दो जियोमेट्रिकल दो ऑप्टिकल। लेकिन अगर आपसे टोटल पूछे तो टोटल तीन होंगे, क्योंकि दोनों में से एक तो कॉमन है ना। अरे भाई ये वाला तो बेटा देखो ये तो कॉमन है ना बेटा तीन में से, तो दो जियोमेट्रिकल हैं दो ऑप्टिकल हैं, लेकिन टोटल इसके कितने मिलेंगे बच्चा, तीन मिलेंगे। क्लियर है बेटा? ए वाले एग्जाम्पल में तीन मिल रहे हैं। सिमिलरली सी वाले एग्जाम्पल में भी बच्चा तीन मिलेंगे, बस इतना ही है। मैं बेटा देखो ज्यादा समय खराब नहीं करूंगा आपका, डरिए मत। इसमें क्या है बेटा, सिर्फ इतना ही है कि जैसे EN के तो दो हैं यहाँ पर बेटा, एक अमोनिया और एक Cl, मतलब एक Cl की जगह अगर मैं अमोनिया लगा दूं, ये लो बेटा एक Cl की जगह आप क्या लगा दो, अमोनिया लगा दो, कोई भी एक Cl की जगह अमोनिया लगा दो बस बेटा। बिल्कुल सिमिलरली यानी बेटा इसमें भी दो जियोमेट्रिकल मिलेंगे, दो बेटा ऑप्टिकल मिलेंगे और बेटा तीन मिल जाएंगे टोटल इसके अंदर बेटा। तीन कैसे मिल जाएंगे टोटल बेटा, बिल्कुल सिमिलर टू ए, बिल्कुल ए के जैसा बेटा, दो जियोमेट्रिकल दो ऑप्टिकल और तीन टोटल, तो तीन ही इसके आ गए बेटा। अब मैं बात करूंगा पहले डी वाले की बेटा, डी का निपटारा भी कर देते हैं अपन। प्लेटिनम बेटा Cl2, देखो प्लेटिनम +2 स्टेट में, और बेटा सुनना मेरी बात कि 4D और 5D series अगर हो, 4D और 5D series हो तो बेटा सेंट्रल मेटल आयन कुछ भी हो, लिगेंड कुछ भी हो, पेयरिंग हो ही जाती है, क्योंकि इसमें बेटा CF ऐसे एनर्जी, वो क्रिस्टल स्प्लिटिंग जो गैप होता है ना बेटा, एनर्जी गैप ज़्यादा होता है, तो उसमें पेयरिंग हो ही जाती है। पेयरिंग अगर हो जाएगी तो फाइनली ये स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स में चला जाएगा बेटा, इसमें एक वैकेंट डी पीछे बची जाता है। अगर ये स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स है बच्चे तो देखो बेटा नाम में आ रहा है स्क्वायर प्लेनर, मतलब प्लेन ऑफ सिमेट्री लगेगी, और प्लेन ऑफ सिमेट्री अगर लगेगी तो ऑप्टिकली तो ये इनएक्टिव हो जाएगा। ऑप्टिकली कैसा हो जाएगा, इनएक्टिव। अब बात क्या आती है बच्चे जियोमेट्रिकल की, तो देखिए दोनों अमोनिया एक तरफ, दोनों Cl एक तरफ, एक सिचुएशन तो ये बनेगी बच्चा। दूसरी सिचुएशन क्या बनेगी बेटा इसके अंदर कि दोनों अमोनिया अपोजिट आ जाएंगे और दोनों Cl भी अपोजिट आ जाएंगे, एक सिचुएशन ये बन जाएगी। और यही होगा ना बेटा, ये इसकी सिस फॉर्म आ गई और ये इसकी बेटा आ गई कौन सी फॉर्म, ट्रांसफॉर्म। जियोमेट्रिकल दो आइसोमर इसके मिलेंगे। इसमें से ये जो इसकी सिस फॉर्म है ना बेटा, इसको अपन एंटी कैंसर ड्रग भी बोलते हैं, अपने नाम सुनाओ तो सिस वाली फॉर्म को एंटी कैंसर ड्रग भी बोलते हैं बेटा, सिस प्लेटिन के नाम से जिसे जाना जाता है, सिस प्लेटिन के नाम से सिस वाली फॉर्म इसकी एंटी कैंसर ड्रग भी होती है। अब बच गया बेटा एग्जाम्पल नंबर बी।
देखिएगा बेटा, ऐसा नहीं है, देखो बेटा एग्जाम्पल नंबर बी जो है ना बेटा एनसीईआरटी के आउटटेक्स्ट क्वेश्चंस में दिया हुआ है। मैं ऐसे टाइम पास नहीं करना हूँ बेटा, मुझे आपको एक्चुअली यही सिखाना था, क्योंकि ज़्यादातर बेटा बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको ये वाले तीनों केस जो मैंने बताया ना वो पता भी नहीं है। मुझे एक्चुअली यही सिखाना है, और वो क्यों सिखाना है उसका कारण सिर्फ इतना है कि बेटा एनसीईआरटी में आउटटेक्स्ट क्वेश्चंस में ये दिया हुआ है, तो अपन को आना तो चाहिए बेटा। देखो कैसे करेंगे, CO ये है डाइडेंटेट लिगेंड, आपने ये लगा दिया बेटा इसके अंदर, ठीक है। अब क्या किया आपने, दोनों अमोनिया अपोजिट लगा दिए, तो बेटा ये Cl और ये Cl, ये बेटा वास्तव में कहूंगा मैं ट्रांस, ट्रांस बोलूंगा, लेकिन किसके रेस्पेक्ट में बेटा, with respect to ammonia, ammonia के रेस्पेक्ट में ये ट्रांस है बच्चे, किसके रेस्पेक्ट में, अमोनिया के रेस्पेक्ट में। भाई अमोनिया और अमोनिया आपस में इसमें ट्रांस कंडीशन में है बेटा, तो ट्रांस है विद रेस्पेक्ट टू अमोनिया। दूसरा देखते रहें, ये EN, अब मैंने क्या किया बेटा कि Cl और Cl opposite लगा दिए, और ये लो अमोनिया और अमोनिया बेटा। बेटा ये भी ट्रांस है, ध्यान दें, लेकिन किसके रेस्पेक्ट में बेटा, ये ट्रांस है किसके रेस्पेक्ट में, with respect to Cl, Cl के रेस्पेक्ट में ट्रांस आ गए। दूसरी सिचुएशन बेटा, आपने एक बार दोनों Cl को ट्रांस पे ले लिया, एक बार आपने दोनों अमोनिया को ट्रांस पे ले लिया। अब क्या करना है बेटा, अब बेटा सिस भी तो लेना पड़ेगा ना भाई, सीधी सी बात है ना बेटा। ये EN EN sorry EN लगा दिया अपन ने, आराम से देखें, अमोनिया अमोनिया Cl और ये Cl, ये बेटा सिस फॉर्म आ गई इसकी, ये इसकी सिस फॉर्म आ गई बेटा, ठीक है बच्चा। अब ये इसमें ऑप्टिकली इनएक्टिव है क्योंकि इसमें प्लेन लग जाएगा भाई, Cl Cl और दोनों नाइट्रोजन EN वाले एक प्लेन में टेबल में कट गए, ऊपर अमोनिया नीचे अमोनिया, प्लेनो सिमेट्री लग गई। ऐसे इसमें अमोनिया अमोनिया दोनों N N EN वाले बेटा ये भी प्लेन में कट जाएंगे, ऊपर नीचे Cl Cl बेटा, प्लेनो सिमेट्री लग गई। और इसमें क्या होगा बेटा, अगर आपने प्लेन लगाया, देखो अमोनिया Cl दोनों नाइट्रोजन EN के प्लेन में कट गए, पर ऊपर अमोनिया और नीचे Cl, ओहो इसमें तो प्लेन नहीं लग रहा। अच्छा बेटा आप मुझे बताओगे क्या इस ऊपर वाले अमोनिया का इस अमोनिया के साथ कितने डिग्री का एंगल है, 90 डिग्री का, ध्यान रखना। और इस Cl के साथ भी 90 डिग्री का है बेटा, ध्यान रखो। ये चार प्लेन में फिर ऊपर ऊपर वाला इन चारों प्लेन के साथ में 90 डिग्री का एंगल रखता है, तो ऊपर वाला जो अमोनिया उसका बेटा इस पीछे वाले अमोनिया के साथ भी 90 डिग्री का एंगल है बच्चे, और इस Cl के साथ भी 90 डिग्री का एंगल है।
ऐसे नहीं कि आप सोचो कि मैं Cl ऊपर एक अमोनिया इधर लगा दूं सर एक और बन जाएगा। अरे कैसे बनेगा बेटा, 90 डिग्री का ही तो एंगल है ना। आप Cl को ऊपर ले जाओ, अमोनिया को नीचे ले आओ, तो भी तो 90 डिग्री के एंगल रहेंगे ना। ये ऐसा नहीं है कि ये अमोनिया अमोनिया पास में है और ये अमोनिया Cl दूर है, नहीं बेटा, प्लेन में। अरे सिखा रहा हूँ ना बेटा, सीखने की कोशिश करो। अरे भाई मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो ऊपर वाला है ना बेटा, ये ऊपर वाला इस सिचुएशन के साथ और इस सिचुएशन के साथ सिमिलर है। आप अमोनिया Cl यहाँ लगाओ चाहे Cl ammonia यहाँ लगाओ, 90 डिग्री का एंगल है। तो बेटा इसमें एक ही सिचुएशन बनेगी इसकी। अच्छा रुको बेटा, तीन तो ये आ चुके, अब इसमें से ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है, ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है, लेकिन बच्चा ये ऑप्टिकली एक्टिव है, बोल रहा हूं ना, प्लेन नहीं लग रहा है इसमें। अमोनिया Cl दोनों नाइट्रोजन काटे आपने, लेकिन ऊपर अमोनिया और नीचे Cl अलग बच गया ना। तो बेटा इसके मुझे कितने मिलेंगे, दो मिलेंगे, एक मिलेगा डेक्स्ट्रो, एक मिलेगा लीवो। अब बताओ बेटा इसके जियोमेट्रिकल आइसोमर कितने हुए, तीन। अरे भैया इसके जीआई कितने हैं, तीन है बच्चा, जीआई तीन है बेटा। ऑप्टिकल आइसोमर कितने हैं, सिर्फ दो। और टोटल कितने हैं रे भाई, 5 की 4, 4 बेटा, क्योंकि एक तो कॉमन है। तो मैक्सिमम बेटा इसमें आंसर कौन सा चला जाएगा, बी वाला आपका चला जाएगा। मैक्सिमम आइसोमर बेटा इसके अंदर है। क्या मेरी बात क्लियर है बेटा? चले आगे, Next question. Excess of aqueous KCN is added to aqueous solution of copper sulfate, ठीक है। Which of the following is incorrect about coordination entity formed during reaction, ठीक है बेटा। कुल मिलाकर के रिएक्शन करवा रहा है भाई, करवा देते हैं अपन भी कि कॉपर सल्फेट था बेटा, यानी आपके पास में कॉपर 2+ आयन अवेलेबल था और इसकी CN- से रिएक्शन करवाई गई। यहाँ कॉपर था बच्चे D9 configuration में। मुझे बताइए कि अगर ये रिड्यूसिंग एजेंट का काम करे तो एक इलेक्ट्रॉन इसको दे सकता है और कॉपर +1 में बदल सकता है, ये बदल भी जाएगा क्योंकि D10 एक स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन ही मिलेगा बेटा, बिल्कुल मिलेगा। और एक्सेस में आपने लिया हुआ है तो CN- वापस इससे अटैच होगा और 4 कोऑर्डिनेशन नंबर बनाता है बेटा ये। भाई कॉपर का +1, एक CN का -1, 4 का -4, तो डब्बे पर -3 बचा, 3 पोटेशियम मुझे बैलेंस करने के लिए लगाने पड़ेंगे। और ध्यान दें कि ये स्टेबल होता है बेटा, H2S के साथ ये रिएक्शन नहीं करता, स्टेबल होता है बेटा ये। इसका जो फॉर्मेशन कांस्टेंट है ना बेटा, इसकी वैल्यू काफी ज्यादा होती है बेटा, ठीक है। अगर मैं बात करता इसी की जगह बेटा कैडमियम 2+ की, जो ऑलरेडी D10 configuration में, तो पहला पॉइंट तो ये कि साइनाइड आयन उसको रिड्यूस करता ही नहीं क्योंकि वो ऑलरेडी D10 में है, तो बेटा वो डायरेक्ट इसके साथ कॉम्प्लेक्स बनाता ये वाला 2-, और बैलेंस करने के लिए बेटा 2 पोटेशियम इसको चाहिए होते हैं।
ठीक है। ये बेटा कंपेरेटिवली लेस स्टेबल है, अनस्टेबल नहीं बोलूंगा पर लेस स्टेबल है। और ये बेटा H2S के साथ CDS का PPT दे देता है। अब आप कहोगे कि सर आपने तो कहा था कि कॉम्प्लेक्स है, अलग से आयनों का टेस्ट नहीं दे सकता। बिल्कुल नहीं देना चाहिए बेटा, आइडियली नहीं देना चाहिए। लेकिन बेटा मैं कह रहा हूं ना लेस स्टेबल है, स्टेबिलिटी पर डिपेंड करता है। अरे बहुत सिंपल उदाहरण दूं बेटा कि पति और पत्नी शादी हो चुकी, पति पत्नी बन चुके, तो कायदे से उनको अब अलग नहीं होना चाहिए, कायदा यही है। पर आप जानते हो इस दुनिया में बेटा हमेशा आइडियली चीज़ें हमेशा फॉलो नहीं होती, कभी कभी ऐसा होता है ना कि सेपरेशन हो जाता है बेटा, अगर स्टेबिलिटी कम हो तो। बस थोड़ा अभी अब तो याद रह जाएगा ना बेटा, मेरे को सिर्फ एग्जाम्पल याद दिलाना, आपको सिर्फ एक ट्रिक बताइए मैंने आपको बेटा, और कुछ भी नहीं है, कोई खास इशू उसको दिल पे मत लेना बेटा आप लोग। तो ये लेस स्टेबल है इसलिए टूटकर CDS का PPT दे देता है येलो कलर का बेटा, जबकि ये नहीं देता, ये स्टेबल है। आइए, coordination number of central metal ion would be 4, एकदम सही बेटा, बात अपनी इसकी चल रही है तो 4 ये बेटा। Oxidation state of central metal ion would be +1, ये भी एकदम सही है। पूछा क्या आखिर इसने, फिर इनकरेक्ट पूछा बेटा। It would give black colour PPT, बिल्कुल गलत बात बेटा, H2S के साथ ये रिएक्शन नहीं करेगा, कंपेरेटिवली स्टेबल है। Next, during reaction cyanide behave as ligand as well as reducing agent, ये तो एकदम सही है बेटा। क्लियर है आप लोगों को ये वाली बातें बेटा? ठीक है भाई। देखिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका इसके पास में, which of the following not hydrate isomer of. देखिए बेटा एक सिंपल सी कंडीशन क्या होती है बेटा, हाइड्रेट आइसोमर में क्या होता है कि जो H2O है उनकी एज ए लिगेंड की संख्या में फर्क पड़ता है बेटा, लिगेंड की संख्या में। लेकिन एक चीज का और ध्यान रखना बेटा कि number of H2 as a ligand अलग अलग संख्या में अटैच होते हैं, लेकिन एक चीज का और ध्यान रखना इसके अंदर आपको बेटा क्या कि type of ion change नहीं होना चाहिए, ये शर्त है बेटा, टाइप ऑफ आयन चेंज नहीं होना चाहिए। अगर टाइप ऑफ आयन चेंज हो गया तो बेटा वो फिर हाइड्रेट आइसोमर का उदाहरण नहीं होगा। देखिएगा इधर बेटा, सबसे पहला आपने बनाया कि 6 के 6 H2O डब्बे के अंदर चले गए और 3 Cl बाहर, तो बेटा टाइप ऑफ आयन क्या है, Cl minus और कॉम्प्लेक्स। ठीक है बेटा, यहां देखिए बेटा आपने क्या किया कि एक H2O को डब्बे के बाहर ले लिया, एक Cl को अंदर, बेटा type of ion Cl minus और कॉम्प्लेक्स। यहां फिर देखिए type of ion Cl minus और कॉम्प्लेक्स बेटा। यहां देखिए बेटा कि आयन ही नहीं रहा, ओहो टाइप ऑफ आयन का आयन ही नहीं रहा बेटा इसके अंदर, तो ये वाला उदाहरण जो है हाइड्रेट आइसोमर में नहीं आएगा। या दूसरा तरीका इसका ये भी देखा जाता है कि हाइड्रेट आइसोमर की शर्त होती है बेटा कि कॉम्प्लेक्स जो है वो चार्ज होना चाहिए। अगर कॉम्प्लेक्स चार्ज होगा तभी तो वो H2O को अपनी तरफ अट्रैक्ट करके रख पाएगा। यहाँ कॉम्प्लेक्स पे चार्ज नहीं बचा तो वो H2O को अपनी तरफ अट्रैक्ट करके नहीं रख पाएगा बेटा। क्लियर है। दूसरा तरीका कि टाइप ऑफ आयन चेंज नहीं होना चाहिए, तो ये हाइड्रेट है, हाइड्रेट है, हाइड्रेट है, ये नहीं है। एक तरीका ये कि कॉम्प्लेक्स पर चार्ज नहीं है तो H2O को अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा, कुल मिलाकर ये हाइड्रेट आइसोमर का उदाहरण नहीं होगा। या फिर दूसरा तरीका टाइप ऑफ आयन नहीं बदलना चाहिए, यहाँ टाइप ऑफ आयन बदल गया बेटा।
Next question, which of the following complex is inner orbital and paramagnetic. Inner orbital मतलब बेटा कि अंदर वाले डी काम आने चाहिए बेटा ऑक्टेट में, और पैरामैग्नेटिक मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। यहाँ बेटा सॉरी क्या सिचुएशन है बेटा इसके अंदर, इसके अंदर बेटा कोबाल्ट +3 ऑक्सीडेशन स्टेट में, और कोबाल्ट का कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है बेटा, कोबाल्ट का होता है ऑर्गन 18 4s2 3d7, लेकिन +3 अगर है तो 3 इलेक्ट्रॉन चले जाएंगे, 2s में से एक d में से बच्चा d6 बचेगा। और कोबाल्ट 3+ के साथ बच्चा जो ऑक्सीजन बेस्ड लिगेंड है, ऑक्सीजन बेस्ड लिगेंड है वो स्ट्रॉन्ग का काम करते हैं बेटा। ऑक्सीजन बेस्ड वैसे तो वीक लिगेंड होते हैं, लेकिन कोबाल्ट 3+ के साथ oxygen based ligand strong ligand का काम करता है। स्ट्रॉन्ग का काम करेंगे तो पेयरिंग करवाएंगे बेटा। अच्छा पेयरिंग में बेटा मुझे बताइए आपके पास में T2G और ये EG का केस होता है बेटा, तो 1 2 3 4 5 6 ऐसे पेयरिंग होगी बेटा। तो अंदर के जो 2 D हैं बेटा वो इसमें बाकी रहेंगे बेटा। चाहे तो आप इसे ऐसे लिख लीजिए बेटा, इसे लिखने का एक तरीका और है, क्या आप लोगों ने तो ऐसे ही लिखा होगा हमेशा बेटा, इसको इस तरह से देखिए बेटा, कोई बात नहीं। तो 1 2 3, 3 तक बेटा कभी पेयरिंग नहीं होती, क्योंकि नीचे के जो T2G है ना बेटा, समझ जाओगे T2G में तीनों की एनर्जी सेम है, तो 3 तक तो एक एक जाएगा ही जाएगा, 1 2 3 फिर 4 5 6 बेटा। 2 अंदर के D खाली रहेंगे बेटा, तो 2 अंदर के D, 1 S और 3 P काम आएंगे, क्या हो जाएगा D2sp3। तो बेटा ये इनर तो है लेकिन बेटा ये डायामैग्नेटिक है बेटा, तो पहला आंसर नहीं होगा। दूसरा देखिए बेटा आयरन वही +3 स्टेट में बेटा, तो Fe +3 बेटा, भाई Fe का होता है ऑर्गन, फिर 4s2 3d6 बेटा, +3 है तो बेटा 2 इलेक्ट्रॉन यहाँ से जाएंगे, एक यहाँ से जाएगा, d5 बचेगा। और बेटा साइनाइड स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, फिर वही बात आ गई बेटा, साइनाइड कैसा लिगेंड है बच्चे, स्ट्रॉन्ग लिगेंड है। अगर स्ट्रॉन्ग लिगेंड है तो पेयरिंग करेगा, लेकिन पेयरिंग 3 से पहले नहीं होती, 1 2 3 4 5। अब देखो बेटा इसमें भी 2 D बाकी है बेटा, D2sp3, तो इनर D तो काम आ रहा है, तो इनर तो ये है बच्चा, और क्या इसमें एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन भी बच गया, ओहो ओहो बेटा एक अनपेयर्ड भी बच गया, मतलब ये पैरामैग्नेटिक है, इनर भी और पैरा भी है बेटा, आंसर बी हो जाएगा आपका। चलिए सी भी चेक कर लेते हैं बेटा। मैग्नीज यहाँ पर +3 स्टेट में है बेटा, मैग्नीज का कॉन्फ़िगरेशन होता है ऑर्गन 4s2 3d5 बच्चे, 3 इलेक्ट्रॉन चले गए, 2s में से एक d में से बेटा d के 4 बचेंगे, और d के 4 बच गए बेटा, सुनना मेरी बात, d के 4 हैं आपके पास में, 1 2 3 4। क्लोराइड की इतनी औकात नहीं है कि पेयरिंग करवा सके बेटा, और ना ही इतनी औकात है कि ट्रांसफर करवा सके बेटा। भाई क्लोराइड ना तो पेयरिंग करवा सकता है ना ट्रांसफर करवा सकता है, बेचारा वीक लिगेंड है। तो बेटा ऐसे नहीं होता कि एक डी अंदर का और एक डी बाहर का, नहीं बेटा, इतना एनर्जी गैप अलाउड नहीं होता बेटा। तो अब इसको या तो अंदर के काम में लेते हैं तो या फिर बाहर के बेटा, तो अंदर तो अवेलेबिलिटी है नहीं दो की एक साथ, अब बेटा दो की एक साथ अवेलेबिलिटी है नहीं बेटा, डी की इतनी औकात है नहीं कि इसको बेटा शिफ्ट करवा सके, ट्रांसफर करवा सके। कोई स्ट्रॉन्ग लिगेंड होता तो बेटा ट्रांसफर करवा देता, पर बेटा क्लोराइड की इतनी औकात नहीं है बेटा, क्लोराइड की इतनी औकात नहीं है, तो बेटा आपसी मजबूरी में इसको बाहर वाले डी काम में लेने पड़ेंगे। पैरामैग्नेटिक तो है लेकिन बेटा sp3d2 बनाएगा, S P के 3 और D2 बच्चा, sp3d2 बेटा, तो आउटर ऑर्बिटल है इसलिए कैंसिल हो जाएगा बेटा।
ऐसे ही Fe वही है बेटा, +3 स्टेट आपके पास में, क्या कॉन्फ़िगरेशन है बोलिएगा, ऑर्गन हो गया बेटा, 4s2 3d6 होता है, 3 इलेक्ट्रॉन चले गए, 2 s में से 1 d में से बेटा, d के 5 बचेंगे। और बेटा सुनो मेरी बात कि फ्लोराइड तो एक बेचारा वीक लिगेंड है बेटा, तो ये तो पेयरिंग करवा ही नहीं पाएगा, तो इसमें तो बाहर वाले डी काम आएंगे, ये भी आउटर ऑर्बिटल हो जाएगा। What will be correct order for the wavelength of absorption in the visible region बेटा देखो विजिबल रीजन में बेटा सुनना मेरी बात कि ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है सारे के सारे T2G और EG का एनर्जी गैप होता है। सीधी सी बात है बच्चा कि अगर एनर्जी गैप बढ़ेगा तो बेटा एब्जॉर्ब वेवलेंथ कम हो जाएगी, और एनर्जी गैप कब ज्यादा होता है, जब स्ट्रॉन्ग लिगेंड हो। यानी बेटा बात यह कि लिगेंड की स्ट्रेंथ बढ़ने पर, लिगेंड की स्ट्रेंथ बढ़ने पर एनर्जी गैप बढ़ता है और एब्जॉर्ब होने वाली वेवलेंथ कम हो जाती है बेटा। अब अगर मैं एनसीईआरटी के लिए स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज की बात करूं बेटा तो क्या ट्रिक है, देखो मैंने 12वीं में बोलता जा रहा हूं साथ में लिख रहा हूं, आप लोग सोच लेना बेटा। मैंने आई मतलब मैंने होता है ना बेटा, आई मैं, ठीक है, मैंने 12वीं साइंस क्लास से एनसीईआरटी के हिसाब से मैंने 12वीं साइंस क्लास से फरार होकर ऑक्सलेटो होकर पानी नहीं पिया, इडियटो नहाना अन्यथा कान को साफ रखना, कान को साफ रखना बेटा, ये ट्रिक है। मैंने 12वीं साइंस क्लास से फरार होकर पानी नहीं पिया, इडियटो नहाना अन्यथा कान को साफ रखना। और NO2- यहां आता है बेटा, यहां आता है NO2-। अब देखिए बेटा दिए गए तीनों लिगेंड में से बेटा सबसे वीक H2O है, उसके बाद अमोनिया है और उसके बाद NO2 है। H2O बेटा लिगेंड वीक है, लिगेंड वीक है तो एनर्जी गैप कम हो जाएगा, एनर्जी गैप कम हो जाएगा बेटा, वीक लिगेंड में एनर्जी गैप कम होगा, एनर्जी गैप कम होगा तो एब्जॉर्ब फोटोन का लेमडा ज्यादा होगा, तो सबसे ज्यादा H2O में आएगा, उसके बाद अमोनिया में और उसके बाद NO2 में। समझ गए बेटा? या वापस सुन लो, अगर स्ट्रॉन्ग लिगेंड होता है तो इंटरेक्शन ज्यादा होती है बेटा, सेंट्रल मेटल आयन के साथ इंटरेक्शन ज्यादा होगी तो एनर्जी गैप बढ़ जाएगा, एनर्जी गैप बढ़ेगा तो एब्जॉर्प्शन होने वाले फोटोन की वेवलेंथ कम हो जाएगी। आंसर इसमें आपका हो जाएगा कौन सा बेटा, थर्ड आपका आंसर हो जाएगा। Next question, among the following ions which one has the highest magnetic moment बेटा देखिएगा समझना इधर भाई, जिंक +2 है बेटा, जिंक +2 तो वैसे ही D10 हो जाता है, अनपेड इलेक्ट्रॉन एक भी नहीं बचेगा बेटा इसके अंदर, वीक लिगेंड स्ट्रॉन्ग लिगेंड वाला मामला ही खत्म, इसका तो मैग्नेटिक मोमेंट होगा ही 0।
क्रोमियम +3 स्टेट है बेटा। देखो क्रोमियम क्या होता है बेटा, ऑर्गन के बाद में 4s1 3d5, 3 electron चले गए तो इसमें से एक चला गया, इसमें से दो चले गए, d3। अब बेटा कुछ बच्चे क्या करते हैं कि जैसे उनको d3 मिलता है बोले भैया पेयरिंग करवा दो, 1 2 3। अरे भाई ऐसे थोड़ी होता है बेटा। मैंने अभी क्या बोला आपको कि 3 से पहले पेयरिंग हो ही नहीं सकती कभी भी। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि T2G और EG रहेगा ना बेटा, 3 तो बराबर एनर्जी के रहेंगे, तो इसमें 3 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आएंगे बच्चा, 3 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आएंगे। म्यू का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, n into n plus 2 का होल रूट बोर मैग्नेटॉन, तो 3 इंटू 3 प्लस 2 का होल रूट बेटा √15 आ जाएगा। निकिल बेटा देखेगा, निकिल का कॉन्फ़िगरेशन होता है बेटा S2D8 4s2 3d8, plus का 2 है बच्चे, 2 इलेक्ट्रॉन चले गए, D8 बच गया। अब बेटा D8 में देखो इधर क्या सिचुएशन होनी है भाई, 1 2 3 4 5 6 7 8, 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इसके अंदर रहेंगे बेटा, इसमें 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। और प्लेटिनम बेटा +2 स्टेट का है, प्लेटिनम +2 में भी बेटा वही D8 situation बचेगी आपके पास में। लेकिन ध्यान दें कि ये बेटा निकिल पैलेडियम प्लेटिनम, बेटा प्लेटिनम कौन सी सीरीज का आ गया बेटा, भाई 3D 4D और 5D में से बेटा nickel palladium platinum 5D series का, 5D series में तो वीक लिगेंड भी पेयरिंग करता है, तो अगर पेयरिंग कर देगा बच्चे, पेयरिंग करेगा तो ऐसी सिचुएशन में 1 2 3 4 5 6 7 8, तो बेटा सारे पेयरिंग हो जाएगी इसके अंदर। और वैसे भी बेटा इसमें हाइब्रिडेशन क्या आ जाएगा, 1 D का 1 S का 2 P के, DsP2 हो जाता है, स्क्वायर प्लेनर हो जाता है, और सारे के सारे पेयर बन चुके हैं बेटा, तो ये पैरामैग्नेटिक है ही नहीं बेटा, ये तो है ही डायामैग्नेटिक। क्लियर है? तो बेटा आंसर कौन सा हो जाएगा इसमें, सेकंड वाला आंसर हो जाएगा। इसमें 3 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन थे मैक्सिमम इसी के अंदर है। क्लियर है बच्चों? Next, which of the following is incorrect about NiCO का 4 4 बेटा। देखिए ये वाला सवाल बहुत सारे बच्चे गलत करते हैं, हवा में सोल्व करते हैं, बोलो CO strong ligand है, बोलो पेयरिंग कर देगा, बोलो पेयरिंग कर देगा, बोलो डायमैग्नेटिक हो जाएगा और स्क्वायर प्लेनर हो जाएगा। सुनते ही नहीं है, सोचते ही नहीं है। निकिल 0 स्टेट में बेटा 4s2 3d8 है। आराम से तसल्ली से देखिए इस एग्जाम्पल को बेटा, क्योंकि सिंपल एग्जाम्पल है और इसको गलत करते हैं तो बेटा बड़ी तकलीफ होती है मन में। ये बेटा 3D हो गया, ये 4s हो गया, ये 4p हो गया। नॉर्मल सिचुएशन क्या थी पहले वो देखो, 1 2 3 4 5 6 7 8 और ये 2 थे। अब बेटा आपने क्या किया कि CO की प्रेजेंस ले ली। जैसे ही CO की प्रेजेंस ली बेटा, CO एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, पेयरिंग करेगा, बिल्कुल करेगा। और बेटा इसको एक को यहां भेजेगा और एक को यहां भेजेगा, तो 1 2 3 4 5 6 7 8 पहले से था, दो में से एक यहां आया, एक यहां आ गया। अब बेटा ये सारे पेयर हो चुके ना, तो डायामैग्नेटिक तो है, लेकिन अंदर का डी खाली कहाँ है, नहीं है ना बेटा। तो इसको 4 बनाने ना बेटा, 4 बनाने तो 1 2 3 4, एस का 1 पी के 3, टेट्राहेड्रल हो जाएगा बच्चे।
ठीक है। तो बेटा डायामैग्नेटिक है, एकदम सही बात। स्क्वायर प्लेनर है, गलत बात। टेट्राहेड्रल होता है। मोनोसेंट्रिक है, अरे भाई सिर्फ एक ही तो सेंट्रल मेटल है ना इसके अंदर बेटा, तो ये मोनोसेंट्रिक हो गया बेटा, ये भी एकदम सही है बेटा। Its bonding can be explain on the basis of MOT, एकदम सही बात है बेटा। समझाता हूं क्या बोलना चाह रहा है कि जो बेटा सिनर्जिक बॉन्डिंग होती है ना, सिनर्जिक बॉन्डिंग उसकी बात कर रहा है ये बेटा। तो बेटा देखो CO जो होता है, CO वो बच्चे अपना लोन पेयर इसको देता है सिग्मा बॉन्ड के द्वारा सेंट्रल मेटल को, और बेटा इसके जो आगे के बेटा सॉरी सेंट्रल मेटल आयन के डी वाले कैसे हैं बेटा, भरे हुए हैं, फील्ड डी। और बेटा इसमें होता है कौन सा, pi anti bonding, exactly pi anti bonding में इलेक्ट्रॉन इसके शिफ्ट होते हैं बेटा यहाँ पर, तो ये पाई फॉर्म के द्वारा इसको वापस इलेक्ट्रॉन देता है, एक सिग्मा और बेटा एक क्लाउड ऊपर एक क्लाउड नीचे मिलकर के एक पाई बॉन्ड बना लेता है। इसको बेटा पाई एसिड भी तो कह देते हैं अपन बेटा। अब बात ये कहना चाह रहा हूं कि पाई एंटी बॉन्डिंग बेटा, बॉन्डिंग एंटी बॉन्डिंग जैसे वर्ड एमओटी में तो आते हैं बेटा, तो ये जो सिनर्जिक बॉन्डिंग है ना वास्तव में ये एमओटी के द्वारा ही एक्सप्लेन होती है। ये आईआईटी मेंस का सवाल है बेटा, एक बार आया हुआ एग्जाम में कि कार्बोनिल्स की सिनर्जिक बॉन्डिंग किस थ्योरी से समझाई जाती है, बोले एमओटी से, क्योंकि बॉन्डिंग एंटी बॉन्डिंग वाली बातें बेटा सारी की सारी एमओटी में ही होती है और सिनर्जिक बॉन्डिंग आप इसी से समझाते हो। क्लियर है बेटा यहाँ तक की बातें। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, आइडेंटिफाई the correct statement बेटा। पहला क्या लिखा हुआ है, ammonium ion can behave as ligand. गलत बात हो गई ना बेटा, अमोनियम कौन से दिन लिगेंड होने लगा बेटा? अमोनियम जो है बेटा इसके पास में मुझे बताओ क्या भाई लोन पेयर होना तो चाहिए था ना बेटा, लोन पेयर ही नहीं है, तो ये तो गलत बात हो गई ना बेटा, लोन पेयर ही नहीं है ना नाइट्रोजन के पास, उसका लोन पेयर तो H+ के साथ में काम आ गया। EN is monodentate, अरे भाई मतलब अत्याचार हो गया बेटा। भाई ये कैसा लिगेंड है बेटा, ये तो डाइडेंटेट लिगेंड है ना बेटा, डाइडेंटेट, ये भी गलत हो गया बेटा। According to CFT ligand treat as point charge, ये एनसीईआरटी में लिखा हुआ बेटा, समझाऊंगा। In case of neutral molecule, इसने बोला कि जैसे कोई न्यूट्रल मॉलिक्यूल है तो इसको एज ए पॉइंट चार्ज की तरह काम में ले लिया, और अगर कोई एनायनिक स्पीसीज है उसको डाइपोल की तरह काम में ले लिया। अब खुद सोचो बेटा, ये तो अपने आप में मतलब अन्याय है ना भाई। डाइपोल में बताओ इस एनायन वाले को मानूं या न्यूट्रल को मानूं? जो न्यूट्रल है उसको मैं डाइपोल मानूं ना बेटा, न्यूट्रल को डाइपोल मानना पड़ेगा और एनायन को एज ए पॉइंट चार्ज मानना पड़ेगा। तो ये इन्होंने बेटा इन्वर्स करके लिख दिया, गलत है ये बेटा, सी गलत हो गया। नाराज ना हो, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, सीएफटी में बेटा किसी साल एग्जाम में आ गया ना तो सुलझ जाएगी कहानी कईयों की बेटा, कि क्या है कि न्यूट्रल मॉलिक्यूल को डाइपोल माना जाए और बेटा एनायन के केस को पॉइंट चार्ज माना जाए। सीएफटी बेटा वास्तव में लिगेंड और सेंट्रल मेटल आयन के बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन ही कंसीडर करके चलता है बेटा, और कोई अट्रैक्शन वो कंसीडर नहीं करता। क्योंकि बेटा बताया ना आपको कि वास्तव में बेटा सेंट्रल मेटल आयन को वो पॉइंट केटायन मान के चलता है और एनायनिक लिगेंड्स को बेटा पॉइंट एनायन मान के चलता है, और बाकियों को न्यूट्रल को डाइपोल मान के चल लेता है बेटा, इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन कंसिडर करके चलता है। लिखा हुआ एनसीईआरटी में थ्योरी में, देखना कभी। Crystal field stabilization energy for high spin D4, ठीक है बेटा। ऑक्टाहेड्रल है बेटा, एक्चुअली ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ऑक्टाहेड्रल है बेटा, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है, ठीक है ना बेटा। भाई ऑक्टाहेड्रल में क्या सिचुएशन होती है बेटा, आपके पास में ये होता है T2G और ये होता है EG, यहाँ होता है बेटा बेरी सेंटर जहां पर एनर्जी जीरो होती है, रेस्पेक्टिवली नीचे और ऊपर बेटा। सुनना मेरी बात, एनर्जी कंजर्वेशन फॉलो करते हुए टोटल मेरे पास ऑर्बिटल है 5, सुनना टोटल 5 है। अब इन दो के रेस्पेक्ट में, इन दो के रेस्पेक्ट में जितनी एनर्जी ऊपर बढ़ेगी उतनी एनर्जी नीचे कम भी तो होगी। तो इन दो के रेस्पेक्ट में, वापस सुने, इन दो के रेस्पेक्ट में बेटा जो एनर्जी का गैप आ रहा है 0.4 का, वो इन नीचे वालों के लिए रहेगा। और इन तीन के रेस्पेक्ट में बेटा जो गैप आ रहा है कितने का, देखना 3/5, 0.6 का, वो इन ऊपर वालों के लिए रहेगा। नीचे वालों के लिए बेटा माइनस साइन कंसिडर कर लेते हैं क्योंकि बेरी सेंटर जीरो एनर्जी से नीचे है, बेरी सेंटर जीरो एनर्जी से नीचे है बेटा, और ये ऊपर है तो ऊपर वालों के लिए प्लस साइन कंसिडर कर देते हैं, नीचे वालों के लिए minus. Delta O delta O, crystal field splitting energy for octahedral, ठीक है। तो बेटा फॉर्मूला क्या बनता, CFSE बराबर, सुनना मेरी बात, मैं क्या कह रहा हूँ, नीचे वालों के लिए माइनस साइन कंसिडर कर लेते हैं क्योंकि बेरी सेंटर से नीचे है। एक इलेक्ट्रॉन का बेटा -0.4 ले लेते हैं, तो क्या आ जाएगा -0.4 इंटू T2G के इलेक्ट्रॉन प्लस 0.6 इंटू EG के electron plus X into pairing energy. यहाँ X जो है बच्चे वो क्या है, X है न्यू पेयर, कि नए पेयर कितने बने। जैसे मान लीजिए बेटा नए पेयर से क्या मतलब है कि मान लीजिए D6 configuration होता, सुनना मेरी बात, अगर D6 होता तो क्या कंडीशन लेता मैं, नॉर्मल कॉन्फ़िगरेशन में 1 2 3 4 5 6, ये नॉर्मल कॉन्फ़िगरेशन में भी एक पेयर तो था, नॉर्मल कॉन्फ़िगरेशन में भी एक पेयर तो था, लेकिन अगर स्ट्रॉन्ग लिगेंड की प्रेजेंस में पेयरिंग हो गई तो 1 2 3 4 5 6, अब कितने पेयर आ गए बेटा, 3 पेयर। लेकिन सुनना एक पेयर तो पहले भी था ना, एक पेयर पहले भी था, 3 आ गए अब, तो बेटा नए पेयर कितने हैं, 2। ये होता है बेटा न्यू पेयर का मतलब कि पहले एक तो बन रहा था ना बेटा, नॉर्मल कोई लिगेंड वगैरह नहीं होता तो भी एक पेयर तो बनता ना, तो बेटा अब कितने बन रहे हैं, 3 बन रहे हैं स्ट्रॉन्ग लिगेंड की प्रेजेंस में, तो नए पेयर कितने बेटा, 2। ये मतलब होता है न्यू पेयर का, ठीक है। अभी अपन सवाल पे आते हैं, D4 है बेटा, और कैसा बेटा, हाई स्पिन, हाई स्पिन मतलब बेटा पेयरिंग अवॉइड करवानी है, हाई स्पिन मतलब जितने ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे उतना अच्छा है। एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के लिए हाफ लेते हैं बेटा, जितने ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे बेटा उनके लिए स्पिन उतना ही ज्यादा होगा। तो यहाँ बेटा 1 2 3, अगर मैं पेयरिंग करवा दूंगा तो स्पिन की वैल्यू कम हो जाएगी, क्योंकि ऊपर वाला प्लस हाफ नीचे वाला माइनस हाफ कैंसिल हो जाएगा। तो बेटा अगर मुझे यहाँ पर कैसा स्पिन रखना है बेटा, हाई स्पिन रखना है, तो बेटा मुझे नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ज्यादा चाहिए। तो 1 2 3 4, सुनना इन तीनों के लिए कितना हो जाएगा बेटा, -0.4 इंटू 3 प्लस बेटा इसका 0.6, एक ही तो है बेटा 0.6 का डेल्टा ओ, तो -1.2 प्लस 0.6 बेटा -0.6 डेल्टा ओ। ये सवाल मैंने इसलिए लिया क्योंकि मुझे दो चीजें सिखानी थी बेटा, एक तो ये कि एनर्जी कैसे आया, दूसरा कि न्यू पेयर से क्या मतलब होता है, ये वाली चीज भी आपको अब आनी चाहिए। क्लियर है ना बच्चों? आराम से देख लेना, इसको दोबारा देख लेना बेटा। अगला सवाल बेटा, Identify the incorrect statement. D4 to D7 coordination entities is more stable for strong field ligand as compared to। बिल्कुल सही बात है बेटा, ये NCERT में लिखी हुई लाइन है और समझाऊंगा भी। इधर देखना बेटा, मेरे पास बेटा कॉम्प्लेक्सेज कौन कौन ऑक्टाइडल की बात कर रहा है, तो मेरे पास T2G और EG है। ठीक है बेटा, सबसे पहले बात करूंगा मैं D4 की। अगर D4 में, सुनना मेरी बात, D4 में अगर वीक लिगेंड होता तो क्या सिचुएशन आती, बोलो भैया। 1 2 3 4, क्या वैल्यू आ जाती बेटा, -1.2, भाई 1 का 0.4 है तो 3 का -1.2 हो गया, प्लस ऊपर का 0.6 बेटा -0.6 आया डेल्टा ओ। अगर यहां पर स्ट्रॉन्ग लिगेंड होता तो क्या होता बेटा, 1 2 3 और ये ऊपर ना जाके यहां आता, ये ऊपर नहीं रहता बेटा, फिर उस केस में ये फिर उस केस में ऊपर नहीं रहता। तो बेटा क्या सिचुएशन बनती है इसके अंदर, देखिएगा इधर 1 2 3 4, चारों का कितना आ जाता, -1.6 डेल्टा ओ। अब मुझे बताओ ज्यादा नेगेटिव किस में है, स्ट्रॉन्ग लिगेंड में। ज्यादा नेगेटिव है मतलब ज्यादा स्टेबल है, समझे। और देखो इधर मान लीजिए बेटा D7 ले लेते हैं, ऐसे ही आप चेक करके देखना बेटा, वीक लिगेंड की प्रेजेंस में क्या रहेगा बेटा, D7 है तो बेटा 1 2 3, रुको दोबारा लिख देते हैं, 1 2 3, वीक लिगेंड है तो 4 5 6 7, तो बेटा ये 5 आ गए नीचे, 5 का बेटा 1 का -0.4, 5 का माइनस का 2, और उन दोनों का बेटा 0.6 0.6 1.2, कितना हो गया -0.8 डेल्टा ओ। ठीक है, अगर स्ट्रॉन्ग लिगेंड होता तो बेटा 1 2 3 4 5 6 और 7 8, सॉरी 7 ही तो है बेटा, सॉरी 7 ही तो है ना भाई। हाँ अब वापस आ जाइए बेटा इधर कि ये थे, तो इनका बेटा एक का -0.4, 6 का -2.4 और बेटा 0.6 ऊपर वाले का, तो कितना है -1.8 डेल्टा ओ। फिर देखो -0.8 और -1.8 ज़्यादा नेगेटिव है स्ट्रॉन्ग के साथ, तो बेटा वास्तव में D4, D5, D6, D7 बेटा चारों में करके देखिए, D1 से D3 कोई फर्क नहीं पड़ता स्ट्रॉन्ग वीक का, क्योंकि बेटा 3 है नीचे ऐसे ही रहने, चाहे स्ट्रॉन्ग हो चाहे वीक हो। और D8, D9, D10 में भी फिक्स मिलता है बेटा, D8 में तो ये मिलता है चाहे स्ट्रॉन्ग हो चाहे वीक हो, D9 में ये मिलता है और D10 में मिलता है, तो वहां तो स्ट्रॉन्ग और वीक का कोई लेना देना ही नहीं पड़ता बेटा, उनके नियम पे फर्क पड़ता है। और एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि बेटा D4 से D7 तक स्ट्रॉन्ग लिगेंड के साथ में ज्यादा स्टेबल होते हैं। दूसरा टेट्राहेड्रल के लिए बेटा CFSE जो गैप है वो ऑक्टाहेड्रल की तुलना में 4/9 टाइम्स होता है, ये भी एकदम सही है बेटा। दो कारण है एक्चुअली बेटा, सुनना मेरी बात कि इधर रेशो लेके चल लेते हैं बेटा अपन, समझाता हूँ रटिए मत, रेशो ले लेते हैं बेटा। पहला पॉइंट तो ये कि टेट्राहेड्रल में लिगेंड 4 आते हैं, ऑक्टाहेड्रल में 6 आते हैं। तो बेटा सीधी सी बात है, नंबर ऑफ लिगेंड ज्यादा आएंगे तो इंटरेक्शन ज्यादा होगा, और इंटरेक्शन ज्यादा होगा तो एनर्जी गैप बदल जाएगा। ये तो किससे आया बेटा, नंबर ऑफ लिगेंड से। दूसरा बेटा सुनना कि ऑक्टाहेड्रल जो है उसमें लिगेंड्स ऑन the axis आते हैं, ऑन the axis आते हैं, तो बेटा इंटरेक्शन हेड टू हेड होती है लिगेंड्स के साथ में बेटा, इंटरेक्शन सेंट्रल मेटल आयन, भाई सेंट्रल मेटल आयन जो होता है ना बेटा, उसमें भाई क्या होता है आपके पास में भाई d x square minus y square और डी जेड स्क्वायर दोनों एक्सिस के ऊपर होते हैं और लिगेंड भी एक्सिस के ऊपर आ रहे हैं, तो हेड टू हेड इंटरेक्शन होती है, तो एनर्जी गैप बढ़ जाता है। जबकि टेट्राहेड्रल में इन बिटवीन एक्सिस आते हैं। अब बेटा इन बिटवीन एक्सिस अगर आएगा तो हेड टू हेड इंटरेक्शन नहीं होगी, तो बेटा वहां पर एनर्जी कम रहेगी, तो उसमें भी रेशो यही रहता है। अब बेटा इसे अगर मैं सोल्व करूं तो ये 2/3 हो गया, ये भी 2/3 हो गया, 2/3 2/3 कितना हो गया बेटा 4/9, और इसको राइट में ले आओ तो बेटा ये हो जाएगा डेल्टा ओ। तो दूसरा भी एकदम सही है बच्चों। तीसरा बेटा रूबी रेड कलर होता है, इस आपको इंफॉर्मेशन के लिए दिया हुआ बेटा, क्रोमियम 3 होता है वो भी Al2O3 के अंदर बेटा, ठीक है। और इनकी वजह से ये बेटा DD transition करता है और DD transition करके बच्चों ये कलर देता है रेड कलर, एकदम सही बात है बेटा। नेक्स्ट कॉपर 2+ में बेटा D9 है, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इसमें है, बिल्कुल है बच्चों, लेकिन सुनना कि ये DD transition नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि बच्चे इसमें लिगेंड नहीं है। अरे बेटा DD transition के लिए बेटा डी का स्प्लिटेड होना जरूरी है ना, और डी कब स्प्लिटेड होगा बेटा? डी तब स्प्लिटेड होगा ना जब साथ में लिगेंड हो।
अब जब लिगेंड ही नहीं है तो स्प्लिटिंग कैसे करवाऊं? अरे एनहाइड्रस है ना बेटा, एनहाइड्रस मतलब लिगेंड नहीं है तो स्प्लिटिंग नहीं होगी। जब डी के पांचों बेटा अलग होंगे ही नहीं बेटा, तो फिर डीडी ट्रांजिशन कैसे करवाओगे? डीडी ट्रांजिशन नहीं होगा तो विजिबल रीजन से एब्जॉर्प्शन इमिशन नहीं होगा, कलर नहीं मिलेगा। एनहाइड्रस का फॉर्म में इसका ब्लू कलर नहीं होता, इसका ब्लू कलर होता है जब बेटा 5 H2O आ जाते हैं, जब पांचों H2 आ जाते हैं तब इसमें ब्लू कलर आता है बेटा, क्योंकि उसमें लिगेंड आ जाएंगे, लिगेंड आ जाएंगे तो डीडी ट्रांजिशन भी होगा, क्योंकि लिगेंड आने पर डी की स्प्लिटिंग होगी, T2 sorry बेटा वहां पर आपके पास में 5 वाले में बेटा डी की स्प्लिटिंग हो जाएगी। डी स्प्लिटिंग अगर होगी तो बेटा एब्जॉर्प्शन इमिशन विजिबल रीजन से हो सकता है, तब ये कलर देता, लेकिन एनहाइड्रस फॉर्म में नहीं देगा, लिगेंड नहीं है, डी की स्प्लिटिंग ही नहीं होगी। Among the following metal carbonyl the CO bond order is lowest in, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। पूरा एग्जाम्पल अगर मैं लूं, जैसे FeCO5 लेता हूं, कॉन्फ़िगरेशन क्या है बेटा, ऑर्गन 4s2 3d6। बेटा 4p भी तो है, इसमें 0 पड़ा हुआ है, देखना ये बच्चा इसका vacant p CO lone pair इसको देगा सिग्मा बॉन्ड के द्वारा। उसके बाद में बच्चा क्या रहना है, इसका फील्ड डी भरा हुआ डी, क्योंकि इसके डी में इलेक्ट्रॉन है, और इसका बेटा कौन सा बोलो, 14 इलेक्ट्रॉनों के बाद कार्बन के 6 और ऑक्सीजन के 8, 14 के बाद में बेटा पाई एंटी बॉन्डिंग इसमें आता है, और यहां से ये इसमें इलेक्ट्रॉन देगा बेटा पाई, इसे अपन पाई एसिड भी कह देते हैं बेटा, पाई एसिड बेटा। ये सिनर्जिक बॉन्डिंग हो रही है, और क्योंकि इसके एंटी बॉन्डिंग में आ रहा है तो सुनना मेरी बात बेटा, एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन जाने पर बॉन्ड ऑर्डर कम होगा और बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी। और बेटा कब ज्यादा जाएगा, सुनना मेरी बात, एक बहुत लास्ट इंपॉर्टेंट बॉन्ड बोल रहा हूं इसके लिए कि मेटल पर अगर माइनस बढ़ेगा, सुनना मेरी बात बेटा, मेटल पर अगर माइनस बढ़ेगा तो ये पाई के द्वारा बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन देगा बेटा, इसके एंटी बॉन्डिंग में ज्यादा इलेक्ट्रॉन देगा, क्योंकि इस पर माइनस आ गया तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगी, ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रॉन देगा। तो मेटल पर माइनस बढ़ने पर देखो मेटल कार्बन की स्ट्रेंथ और कार्बन ऑक्सीजन की स्ट्रेंथ, वापस सुनो, मेटल पर अगर माइनस बढ़ेगा तो मेटल कार्बन की स्ट्रेंथ बढ़ेगी, क्योंकि सिनर्जिक बॉन्डिंग बढ़ेगी बेटा। मेटल पर जितना ज्यादा माइनस आएगा ना, मेटल कार्बन की स्ट्रेंथ बढ़ेगी, मेटल कार्बन की स्ट्रेंथ बढ़ेगी, चिल्ला रहा हूं सुन लो बेटा, मेटल कार्बन की स्ट्रेंथ बढ़ेगी जब मेटल पर माइनस बढ़ेगा। और बेटा एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन देगा तो सीओ का बॉन्ड ऑर्डर कम होगा और उसकी स्ट्रेंथ कम हो जाएगी बेटा, सीओ की स्ट्रेंथ कम होगी, सीओ का बॉन्ड ऑर्डर कम होगा और उसकी बॉन्ड लेंथ बढ़ जाएगी। किसकी? सीओ की, सीओ की बेटा ध्यान रखना, एग्जाम में पूछा किसका है, मेटल कार्बन की, कार्बन ऑक्सीजन बेटा। सुनना मेरी बात कि एक तरफ से अच्छा होगा तो दूसरी तरफ से वीक हो जाएगा, मेटल और कार्बन स्ट्रांग हो गया तो कार्बन ऑक्सीजन वीक हो जाएगा, मेटल कार्बन स्ट्रॉन्ग कब होगा? जब मेटल पर माइनस चार्ज आ जाए बेटा, उतना ज्यादा इलेक्ट्रॉन देगा, फटाफट फटाफट बहुत सारे इलेक्ट्रॉन दे देगा बेटा। मेटल कार्बन स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, कार्बन ऑक्सीजन वीक हो जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन CO के एंटी बॉन्डिंग में देता है। CO के एंटी बॉन्डिंग में अगर इलेक्ट्रॉन देगा, CO के एंटी बॉन्डिंग में अगर इलेक्ट्रॉन देगा बच्चे, तो बेटा CO का बॉन्ड ऑर्डर कम हो जाएगा, उसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, उसकी बॉन्ड लेंथ बढ़ जाएगी। कब? जब मेटल पर माइनस ज्यादा हो तो मेटल कार्बन मजबूत होगा, कार्बन ऑक्सीजन वीक हो जाएगा बेटा, उसका बॉन्ड ऑर्डर कम हो जाएगा। तो बेटा यहाँ सबसे ज्यादा मेटल पर नेगेटिव चार्ज कौन से में है बच्चे? यहाँ पर है बेटा माइनस चार्ज है इसके अंदर बेटा, मेटल पे -1 ऑक्सीडेशन स्टेट है बेटा मेटल की यहाँ पर, और इसके अंदर बेटा ज्यादा से ज्यादा ये इलेक्ट्रॉन पेयर इसको देगा। क्लियर है बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, ये मेटल कार्बोनिल का एग्जाम्पल है बेटा, और इसके लिए बेटा मैं एग्जाम्पल जो है स्ट्रक्चर बेस्ड है कुल मिलाकर के, एनसीईआरटी में दी हुई है इसलिए आपको बता दी बेटा मैंने। एग्जैक्टली इसकी ये स्ट्रक्चर होती है बेटा, एक एक मैग्नीज से 5-5 CO जुड़े होते हैं, और एनसीईआरटी ने बेटा एक तो ये है 1 2 3 4 5, एक तो ये डाइसेंट्रिक है क्योंकि दो मेटल के सेंटर है बेटा इसमें, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट बेटा कि मेटल मेटल का इसमें एक बॉन्ड है और इसमें एक भी ब्रिज लिगेंड नहीं है, एक भी नहीं है। और क्या लिखा हुआ एनसीईआरटी ने कि दो स्क्वायर प्लेनर यूनिट, सॉरी दो स्क्वायर पिरामिडल, सॉरी बच्चों 5 है ना, दो square pyramidal unit attached by metal metal bond, ठीक है। तो मेटल मेटल बॉन्ड की संख्या x बोली एक है बच्चों, और ब्रिज लिगेंड एक भी नहीं है। क्लियर है? इसी के साथ एक और बता दूं बेटा, CO2CO8, NCERT में जो स्ट्रक्चर दी है ना वो बता रहा हूं मैं इसकी, CO, और ध्यान दें दो ब्रिज लिगेंड बताए इन्होंने, ठीक है। तो इसमें भी पूछ सकता है कि मेटल मेटल बॉन्ड कितना है, एक है, और CO के ब्रिज लिगेंड कितने बेटा इसके अंदर, दो हैं। क्लियर है बेटा यहां तक की बात है? देखिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन के आपके पास में फॉर फॉर्मेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स, ठीक है बेटा एक कॉम्प्लेक्स दिया हुआ है, उसका फॉर्मेशन कांस्टेंट का लॉग बी आपको बीटा वैल्यू दी हुई है बेटा आपको, ठीक है ना। ये बीटा जो है बेटा वास्तव में फॉर्मेशन कांस्टेंट को रिप्रेजेंट करता है, जो आपको दिया हुआ भी है बेटा, और ये अपने आप में एक इक्विलिब्रियम कांस्टेंट होता है। क्या मतलब इसका, सुनना मेरी बात, कि कॉपर 2+ जो है वो 4 अमोनिया के साथ फाइनली अटैच हो करके Cu ammonia का होल 4 2+ बना रहा है। और यहाँ जो बेटा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट आया ना, इसी को बेटा बीटा कहा गया, ठीक है। और आपको क्या दिया हुआ है, लॉग बीटा दिया हुआ है 11.3। तो सबसे पहले तो आपको बेटा बीटा की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। बीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी बच्चे, एंटी लॉग सोल्व करना पड़ेगा इसका एंटी लॉग सोल्व करूंगा तो जो पॉइंट से पहले बेटा 11 जो है वो 10 की पावर पे चला जाएगा, और 0.3 किसकी लॉग वैल्यू है, 2 की, तो ये आ जाएगा। ये बीटा की वैल्यू आई। ये बेटा क्या देखिए तो इसके फॉर्मेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है बिल्कुल, लेकिन आपसे पूछा क्या बेटा, डिसोसिएशन कांस्टेंट, जो इसका डिसोसिएशन होगा बच्चे, क्या वो बिल्कुल 100% इसका इन्वर्स हो जाएगा क्या बेटा? और आप सभी जानते हैं कि इक्विलिब्रियम कांस्टेंट अगर इन्वर्स कर दिया जाए, रिएक्शन को इन्वर्स कर दें, तो यहाँ जो इसका डिसोसिएशन कांस्टेंट आएगा ना, वो इस ऊपर वाली रिएक्शन के जो फॉर्मेशन कांस्टेंट है उसका इन्वर्स आएगा। रिएक्शन को इन्वर्स कर दिया तो डिवाइड में चला जाएगा, क्या हो जाएगा बेटा, 1/2 into 10⁻¹¹। इतना सिंपल है, दिया हुआ एनसीईआरटी में। ये -11 हो जाएगा बच्चे, अगर मैं 10 ले लूँ तो -12 हो जाएगा और ये 5 से डिवाइड हो जाएगा, कितना आ जाएगा बेटा, 5 into 10⁻¹²। Clear है बच्चों कि भैया जो फॉर्मेशन था उसका, फॉर्मेशन का जो कांस्टेंट था उसका इन्वर्स कर दो तो डिसोसिएशन कांस्टेंट आ जाएगा। आप कहोगे कि सर ये क्यों नहीं लिया, अरे भाई ये लॉग वैल्यू दी थी ना बेटा, तो पहले मुझे उसका एंटी लॉग भी तो सोल्व करना पड़ेगा, ध्यान रखना इसका बेटा, दिया हुआ एनसीईआरटी में। The compound बेटा देखिए भाई, ये कंपाउंड बेटा पहचानो इसको बेटा, देखते ही पहचान में आ जाना चाहिए था। ये क्या है, सोडियम नाइट्रोप्रूसाइड है बेटा, जो सल्फाइड आयन के डिटेक्शन में काम आता है। सल्फाइड आयन के साथ ये क्या बना देता है बेटा, Na2FeCN का होल 5 NOS, और बेटा इसका ये कलर वॉयलेट कलर दे देता है बेटा, कुछ जगह पर्पल लिखा होता है, कुछ जगह वॉयलेट, दोनों चलते बेटा, वॉयलेट कलर दे देता है ये बेटा इसका सल्फाइड आयन के साथ में बेटा ये इसका वॉयलेट कलर दे देता है, तो सल्फाइड आयन के डिटेक्शन में ये काम आता है, सोडियम नाइट्रोप्रूसाइड इसको बोलते हैं, एकदम सही बात है बेटा। अगला पॉइंट कि 2 सोडियम का बेटा इसमें +2 हो गया, साइनाइड का 5 का -5 हो गया। अब बेटा खास बात सुनना कि जब भी कॉम्प्लेक्स के अंदर आयरन के साथ NO आएगा तो वो NO का +1 होता है, चाहे वो ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स हो बेटा जिसमें 5 H2O 1 NO और सल्फेट बाहर होता है बेटा, वहां भी NO +1 का होता है और इसमें भी NO +1 का है। जब भी आयरन के साथ कॉम्प्लेक्स के अंदर NO आएगा तो NO plus का होता है। अब बेटा यहाँ NO +1 है, देखो सल्फेट का -2, सल्फेट का -2 है बेटा, तो इस पूरे का +2 रहेगा, उसमें से NO का +1 हो गया और इसका भी +1 हो जाएगा। ऐसे इसके अंदर देखो आराम से 2 सोडियम का +2, 5 साइनाइड का -5, माइनस का 3 बच गया। अब बेटा ये प्लस का 1 इसका हो गया, तो बेटा इसका कितना बच गया, +2। नाम क्या हो जाएगा, सोडियम पेंटासाइनो नाइट्रोसोनियम, क्योंकि NO plus है, NO plus है बोल रहा हूँ ना, नाइट्रोसोनियम। अगर NO होता ना बेटा तो नाइट्रोसो आता, सिर्फ NO होता तो नाइट्रोसो, और ये क्या है, नाइट्रोसोनियम, NO plus है बेटा, और आयरन इसमें +2 स्टेट का, तो all of the above are correct बेटा। Next question, coordination number of chromium 6 दे दिया, तो बेटा यही बात एक तो साबित हो गई ना कि क्रोमियम कौन सी स्टेट में है, +3 में बेटा, और 6 कोऑर्डिनेशन नंबर है। अब इसमें से बेटा आपको x, y और z का रेशियो बताना है, तो बहुत ही ज्यादा आसान दे दिया बेटा। ये डाइडेंटेट है, ये भी डाइडेंटेट है, सुनना मेरी बात, अगर कोई भी डाइडेंटेट लिगेंड में एक से ज्यादा ले लूं संख्या में, मान लो इसका 2 ले लिया, इसका मान लो एक भी अगर मैं लेता हूं तो बेटा 2 दूनी 4 और भाई डाइडेंटेट 1 से 2 मिलेंगे ना, तो 2 से 4 मिल गए और इससे 1 से 2 मिलेंगे बेटा। अरे डाइडेंटेट में एक भाई एक लिगेंड से 2 डेंटिसिटी होती है ना बेटा, तो अगर मैंने इसके 2 इसका 1 भी ले लिया तो बेटा 6 तो यहीं पूरे हो गए, इसका तो नंबर ही खत्म हो गया। डाइडेंटेट लिगेंड तो बेटा मैं यहाँ पर इस केस में एक से ज़्यादा ले ही नहीं सकता, वरना अगर किसी भी एक डाइडेंटेट लिगेंड को मैंने संख्या में एक से ज़्यादा ले लिया तो बाकी दूसरे का नंबर मामला ही खत्म हो जाएगा। तो इसका एक लेना पड़ेगा, इसका भी एक लेना पड़ेगा, और बच गए इसके बेटा कितने, 2। समझ रहे हो बात को? इधर देखिए बेटा, ऑक्सलेट, एक ऑक्सलेट पे -2 होता है, EN neutral होता है, एक O2- बोला इसने, सुपर ऑक्सो बोला बेटा, सुपर ऑक्सो है, एक ऑक्सीजन पे -1 है तो 2 पे -2 होगा बच्चे। क्रोमियम का +3 है बेटा, तो +3 -4 -1 ही तो बच गया, तो क्या रेशियो है बेटा, 1:1:2। क्लियर है बच्चे? एक डाइडेंटेट लिगेंड 2 डेंटिसिटी पूरी करता है ना, और 6 से ज्यादा करनी नहीं है बेटा। अगर बेटा मैं पहला एग्जाम्पल लेता हूं तो बेटा 2 ऑक्सलेट से 2 EN से और एक ही मिलती, 5 ही रह जाती। अगर मैं तीसरी लेता हूं तो बेटा 2 यहाँ से ऑक्सलेट से 2 EN से 4 मिल जाती और इनसे 2, बेटा ये तो बहुत ज्यादा हो गई, ऐसे वाली बात है बेटा। क्लियर है ना? तो बी आंसर इसमें हो जाएगा। बहुत सिंपल है, डेंटिसिटी से कर लेना आपको बस। Which of the following incorrectly match, कुल मिलाकर एनसीईआरटी में बेटा कुछ है यूजेज, उसके हिसाब से ये सवाल दे दिया। Fe3+ के साथ पोटेशियम फेरोसाइनाइड, ओहो Fe का +3 है और पोटेशियम फेरोसाइनाइड बेटा K4FeCN का होल 6 होता है बच्चे, जिसमें आयरन +2 स्टेट का है। और इसका यूज क्या बेटा, इसका यूज है Fe3+, copper 2+ और जिंक 2+, इनके डिटेक्शन में इसका काम होता है बेटा। देखिएगा Fe3+ के साथ सुनना बेटा क्या बनाता है ये, K4 था तो 4 पोटेशियम हटाओगे बेटा तो बेटा यहाँ -4 बचेगा, क्या हो जाएगा FeCN का होल 6 4 माइनस, 4 इसके पैरों में 3 इसके पैरों में, क्या बना देगा बच्चे Fe4 FeCN whole 6 का होल थ्राइस बेटा। और इसका कलर कैसा होता है, प्रशियन ब्लू कलर होता है बेटा, पहला एकदम सही है। इसी को सुनना बेटा मेरी बात कि ये आयरन बेटा इसके डब्बे के अंदर जो है +2 का है और बाहर वाला +3 का है। इसका IUPAC नाम कैसे लिखा जाता है बच्चे, आयरन थर्ड, स्टेट बतानी पड़ेगी बाहर वाले की भी क्योंकि दोनों में आ गया ना बेटा। आयरन थर्ड हेक्सासाइनो, मैं बोल रहा हूं आप सुन लें, hexacyano ferrate second, iron third hexacyano ferrate second. और इसका कॉमन नेम क्या बेटा, फेरी फेरोसाइनाइड, फेरी फेरो क्योंकि बाहर वाला +3 का है और अंदर वाला +2 का है। इसको लिखने का एक और तरीका होता है, FeCN का होल 6 Fe ये +2 का, ये +3 का, और फिर डब्बे के बाहर पोटेशियम बेटा। ऐसे भी लिखते हैं भाई, +2 +3 +5 हो गया, हो गया ना बेटा, और ये माइनस के 6 हैं तो एक, ये तरीका भी होता है इसको लिखने का बेटा, ठीक है। तो ये इसमें प्रशियन ब्लू कलर देता है Fe3+ बेटा, Fe3+ के साथ में पोटेशियम फेरोसाइनाइड, कॉपर के साथ में बेटा चॉकलेट ब्राउन कलर दे देता है बेटा, ठीक है ना, और इसके साथ में व्हाइट ब्लू कलर दे देता है जिंक के साथ में। ये आपका एकदम सही है बेटा। दूसरा भी एकदम सही है कि Fe3+ SCN- के साथ में रेड ब्लड कलर देता है बेटा, 3 थायोसाइनाइड इससे अटैच हो जाएंगे और रेड ब्लड कलर देता है, एकदम सही है। निकल 2+ DMG के साथ में रोजी रेड PPT देता है, एकदम सही बात है बच्चे, 100%। क्या स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स बनाता है बेटा, Ni DMG का होल ट्वाइस बेटा, rosy red PPT square planar complex बनाता है। दो 5 मेंबर और दो 6 मेंबर रिंग होती है इसके अंदर, और सिमेट्रिकल एच बॉन्डिंग भी प्रेजेंट होती है, स्क्वायर प्लेनर है, DsP2 hybridisation होता है इसका, ये भी सही है। नेक्स्ट देखिए Fe2+ की रिएक्शन पोटेशियम फेरोसाइनाइड से करवा रहा है। अब भाई ये तो कोई मतलब नहीं हुआ ना बेटा, देखो इधर कि Fe2+ की रिएक्शन पोटेशियम फेरोसाइनाइड से थोड़ी होती है। देखो Fe3+ की रिएक्शन होती है फेरो वाले से, मतलब +3 वाले की +2 वाली कंडीशन से, ट्रिक बता रहा हूं याद रखने की, +3 वाले की फेरो मतलब +2 होता है, तो 3 वाले की 2 वाले से और 2 वाले की 3 वाले से। अगर यहाँ पोटेशियम फेरीसाइनाइड होता तो रिएक्शन करता, क्या चाहिए था इसको, पोटेशियम फेरीसाइनाइड होता ना बेटा, अगर ये होता तो बेटा रिएक्शन करता ना, पोटेशियम फेरीसाइनाइड के साथ रिएक्शन करता बच्चे, यहाँ तो फेरोसाइनाइड दे दिया बेटा, कोई रिएक्शन इसमें नहीं होगी, कोई कलर इसमें प्राप्त नहीं होगा। क्लियर है बच्चों? Next, choose the option with incorrect match. पहला विल्किंसन कैटलिस्ट है बच्चा, अरे भैया विल्किंसन कैटलिस्ट है ना पहला बच्चे, बेटा ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड के उदाहरण आ गए ना बेटा, विल्किंसन कैटलिस्ट है बेटा इसके, सॉरी हाँ ठीक है बेटा, tris triphenyl phosphine rhodium chloride बेटा, ऑर्गेनोमेटेलिक थोड़ी है ये तो वैसे ही है बेटा। ऑर्गेनोमेटेलिक कब होता है बेटा, जब मेटल और कार्बन के बीच में कोऑर्डिनेट बॉन्ड हो, चाहे सिग्मा हो चाहे पाई हो। जैसे मेटल कार्बोनिल सारे ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है, जी से सॉल्ट हो जाता है बेटा, ठीक है ना। हालांकि ये विल्किंसन कैटलिस्ट है बस, और ये हाइड्रोजनेशन ऑफ एल्किन में काम आता है, एकदम सही बात है बेटा। दूसरा AgCN का होल ट्वाइस माइनस इलेक्ट्रोप्लेटिंग में, सुनना मेरी बात बेटा, सिल्वर और गोल्ड की जो प्लेटिंग होती है ना, कवर जो करते हैं बेटा, वो इनका कॉम्प्लेक्स बना के करते हैं बेटा, ये वाटर सोल्यूबल होता है, क्यों? ताकि स्मूथ प्लेटिंग हो, एक जैसी चिकनी प्लेटिंग हो बेटा, स्मूथ प्लेटिंग हो। अगर डायरेक्ट सिल्वर या गोल्ड की प्लेटिंग की जाएगी ना बेटा, तो वो चिकनी प्लेटिंग नहीं होगी, फिर अपन को वो जो बेटा जो भी गोल्ड का अपने पास में बेटा ऑर्नामेंट है वो खराब लगेगा, फिर कि एक जैसा नहीं है। वास्तव में इनका कॉम्प्लेक्स बना के प्लेटिंग करते हैं, या गोल्ड होता AuCN whole twice तो उससे गोल्ड की प्लेटिंग करते हैं। दूसरा भी सही है, दिया हुआ NCERT में, ये भी सही है।
बेटा। तीसरा ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में बिल्कुल यही बनता है बेटा कि अनडिकम्पोज्ड AgBr को हटाने का काम हाइपो करता है और हाइपो जो है बेटा इसके साथ ये कॉम्प्लेक्स बना के इसको हटाता है। नेक्स्ट NiCO का होल फॉर 1 आर्कल प्रोसेस, ये गलत हो गया ना बेटा, भाई ये तो मोंड प्रोसेस में बनता है ना बेटा, मोंड प्रोसेस में बनता है, ये इससे गलत है बेटा, ठीक है। तो बेटा कुल मिलाकर ये जो मैंने सवाल लिए NCERT से बेटा बनाए हैं सवाल, और कोशिश की है कि NCERT का मैक्सिमम पोर्शन कवर हो जाए। आप लोग बेटा अच्छे से पढ़िए, मस्त रहिए, परीक्षा पे फोकस करिए बेटा, कब होगी उस पर चिंता ना करें, सिर्फ अपनी प्रिपरेशन करते रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें बेटा। Thanks, thank you very much.